Hi friends, how are you? A very good morning तो नहीं कहूँगा, आदत पड़ चुकी है आदत गुड मॉर्निंग करने की। Good evening all of you. अब हम analysis करने जा रहे हैं। आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो नहीं होंगे, इस चैनल के बारे में कुछ नहीं जानते होंगे, तो वो सारी बातें हम बाद में करेंगे। एक बारी analysis देखते हैं जो काम की बात है। जब हम पेपर दिया करते थे हमें हमेशा क्यूरोसिटी ये होती थी कि ये पूछा क्यों गया एग्जाम में, क्या वजह थी इस क्वेश्चन को पूछने की। बेसिकली करंट अफेयर्स की बात कर रहा हूँ। तो उस हिसाब का analysis हम लेके आए हैं कि जैसा एक एस्पिरेंट को होना चाहिए, कि पता होना चाहिए कि ये क्वेश्चंस क्यों पूछे गए, क्या इसके आंसर्स थे, कैसे हम इसके आंसर्स ला सकते थे, कैसे हम अचीव कर सकते थे अच्छी कट ऑफ। तो अब हम एक एक करके क्वेश्चन देखते हैं, क्या इसके आंसर्स हैं क्या नहीं। देखिए क्वेश्चन वन था, under the Indian constitution concentration of wealth violates. देखिए जिसने अच्छी तरह पॉलिटी बेसिक्स पढ़े हैं वो सीधा सीधा इसमें ऑप्शंस भी नहीं देखेगा, वो सीधा करेगा फर्स्ट का बी, क्योंकि आपको पता होगा आर्टिकल थर्टी नाइन सी में वेल्थ को और प्रोडक्शन को कंसोलिडेटेड नहीं होने देते, कॉन्सेंट्रेटेड होने नहीं देते हैं। तो सीधी सीधी आंसर है फर्स्ट का बी। ये बहुत ही ईजी था क्योंकि इसमें कुछ ना सोचने की जरूरत है ना इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत थी। देखिए what is the position of the right to property in India, <clears throat> इसको हम कहेंगे ईजी टू मॉडरेट, क्योंकि बात क्या है राइट टू प्रॉपर्टी को लेकर बहुत न्यूज़ में भी आता रहता है, क्योंकि पहले ये आपका एक फंडामेंटल राइट था, बाद में उसको हटा लिया गया था और इसको कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बना दिया था under article three hundred A. अब उसमें बच्चों को कोई प्रॉब्लम आ सकती है तो ये आ सकती है। देखिए सी और डी तो सीधा सीधा आप नेगेट कर सकते हैं। प्रॉब्लम आपको आएगी ए एंड बी में कि legal rights available to citizen only या अवेलेबल टू एनी पर्सन। देखिए कहीं कहीं भी आर्टिकल थ्री हंड्रेड ए में कहीं नहीं दिया हुआ है कि ये सिर्फ सिटीजन्स को होगा या किसको होगा। तो हम इसमें बेनिफिट ऑफ डाउट लेते हुए बी को टिक करेंगे, क्योंकि अगर ऐसा होता कि सिर्फ सिटीजन्स को होता तो वो एक्सप्लिसिटली लिखा होता उस चीज़ में, ठीक है। उसके बाद आएगा क्वेश्चन थ्री। क्वेश्चन थ्री है what was the exact constitutional status of India on twenty six January nineteen fifty. देखिए हम सब जानते हैं फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुई थी, उसके अंदर तीन वर्ड्स डाले गए थे। जब हम तैयारी कर रहे थे तो हमने याद किया था एस एस आई करके, ठीक है। तो एस एस आई का मतलब था socialist, secular and and integrity. तो ये तीन वर्ड्स ऐड कर गए थे forty second amendment nineteen seventy six में जो हुई थी, जिसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशनल भी कहा जाता है। तो हम इसमें से सीधा सीधा वो खत्म करेंगे सोशलिस्ट, सेकुलर, और अब हमारा आता है सोवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। तो इसका आंसर बी ठीक है। तो ये भी बहुत ईजी आंसर था, क्वेश्चन था। उस पर एक आता है पेज फोर पे कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट मीन्स। देखिए इसमें क्या है, a representative government of a nation with federal structure. देखिए ज़रूरी नहीं है कि फेडरल स्ट्रक्चर होगा तभी वो कॉन्स्टिट्यूशनल होगा, तो ये बेकार है। A government whose head enjoys nominal powers, whose head enjoys real powers, इसका कोई तुक नहीं बनता है कॉन्स्टिट्यूशनल के होने या ना होने से। डी एकदम ठीक बैठता है कि government limited by the terms of the constitution, कि गवर्नमेंट जो है उसको कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से ही काम वगैरह करना पड़ेगा। That is basically constitutional government. थोड़ा सा अगर आपने बेसिक्स पढ़े हैं, दिमाग लगाया होगा तो ईजिली आप फोर्थ के डी पे आ सकते हैं। ये it was very easy question.
उसके बाद आते हैं with reference to India the term Halbi, Ho and Kui pertain to. अब देखिए आपकी हेल्प हो रही है कि आपको पता चल रहा है analysis कैसा हो रहा है, कैसा नहीं हो रहा है और क्या क्वेश्चंस के आंसर हैं। हमारा बेनिफिट इसमें यह है कि अब हम भी अपनी थोड़ी सी तारीफ़ कर दें, थोड़ी सी मार्केटिंग हम अपनी भी कर लें। अब मैं आपको क्वेश्चंस वो वो बताऊंगा कि जो जो हमने डिस्कस किए थे अपने, हम जो न्यूज़पेपर analysis करते हैं डेली, जो हमने second January two thousand twenty one से शुरू किए थे, उसमें से हमारे कौन से कौन से क्वेश्चंस आए हैं करंट अफेयर्स में। क्योंकि आपको पता है हम पाँच से दस मिनट की मैक्सिमम वीडियो बनाते हैं, फालतू की लंबी नहीं करते हैं। ना हमें शौक है कोई यूट्यूब से इनकम करने का, हमें बस हेल्प करनी है स्टूडेंट्स की, जो हम नहीं कर सके वो हमने हेल्प करनी है लोगों को। तो देखिए हमने ये नोट बनाया था, ऊपर वाला नहीं, नीचे देखिएगा फ्राइडे रिव्यू, ये अराउंड मेरे ख्याल से मई या जून के टाइम पे था। ये Halbi also known as Bastari is an eastern Indian Indo Aryan language और and spoken by the tribes across the central part of India. ये उस टाइम ना एक यूट्यूब का गाना बहुत सक्सेसफुल हुआ था वहाँ का, उड़ीसा के एक आदमी का, तो उस टाइम ये आया था फ्राइडे रिव्यू में। हमने इसका एक छोटा सा नोट बनाया था, Halbi also known as Bastari, ये ईस्टर्न इंडो आर्यन लैंग्वेज है। देखिए हम मानते हैं हल्बी हो एंड कुई हमने डिस्कस नहीं करा, बट अगर आपको हल्बी से हमारे नोट से पता चल जाता तो आप इजीली इसको कर सकते थे फिफ्थ का डी। तो ये ऑलरेडी डिस्कस था हमारे उसमें, तो आपको एक क्वेश्चन का प्लस मिलता है कि आपके हमारे अगर देखे होते तो आपको ये हो जाता। उसके बाद आता है सिक्स्थ का, तो कंसिडर the following statements. देखिए Bharat Ratna and Padma awards are titles under article eighteen one of the constitution of India. ये सरासर गलत है क्योंकि आर्टिकल एटीन कहता है कि एबॉलिशिंग ऑफ the titles, तो जब वो एबॉलिश कर रहा है तो वो टाइटल्स कैसे हो सकते हैं अंडर आर्टिकल वन। तो पेज मतलब नोट वन तो गलत ही है। सेकंड में लिखा है Padma awards which were instituted in the nineteen fifty four was suspended only once, ऐसा नहीं था, ट्वाइस हुए थे। अभी मैं बताता हूँ कैसे हुआ कैसे नहीं होगा। The number of Bharat Ratna awards is restricted to a maximum of five in a particular year. ये देखें इसमें अब हमारा अपना आता है नोट, ये हमने ट्वेंटी सिक्स जनवरी के करीब शायद बनाया था। इसमें साफ साफ हमने लिखा है, देखिए Padma awards are announced annually on the eve. आप हो सके तो पॉज करके भी देख सकते हैं अगर आपको लगना है कि यार कहीं गलत तो नहीं बोल रहे हम लोग। इसमें हमने सारा नोट बनाया हुआ है। उसमें हमने भारत रत्न में लिखा था कि the number of Bharat Ratna awards, सबसे नीचे देखिएगा, is restricted to a maximum of three in a particular year. तो यहाँ फाइव लिखा है, तो ये सरासर गलत है स्टेटमेंट। नो डाउट हमने पद्मा अवार्ड्स का सस्पेंडेड नहीं लिखा था, बट पद्मा अवार्ड्स अगर होता तो पता चल जाता, ये टू टाइम्स हुआ था, तो इसको आप एलिमिनेशन टेक्निक से नहीं कर सकते थे, बट इसमें थोड़ा सा रिस्क फैक्टर था। तो सिक्स्थ का आंसर जो है डी है। अब आते हैं सेवन्थ में। Seventh question, United Nations Capital Development Fund and the Arbor Day Foundation have recently recognized Hyderabad as two thousand twenty tree city of the world. और उसके बाद क्यों कहा गया है इसको, किसने अर्बन फॉरेस्ट किया था। इसका सादा सादा आंसर है डी। अब ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। अब आप सोचेंगे ऐसा क्वेश्चन क्यों आया। ये देखिए, अब हमने क्वेश्चन नंबर सेवन ये हमने किया था, ये जब हमने analysis किया था तब हमने देखा था ये अराउंड मेरे ख्याल से सेवन्थ फेब इसकी डेट हमारे पास थी। इसमें हमने लिखा कि Hyderabad has won a green contest among cities in India. The title has been bestowed by the Arbor Day Foundation and Food and Agriculture Organisation. इसलिए फर्स्ट स्टेटमेंट तो गलत हो गई। देखिए अब यहाँ से दूसरा मार्क हमने लिखा हुआ है कि Haritha Haram programme and its urban forest parks plan. तो यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि हैदराबाद को इसलिए किया गया है क्योंकि उन्होंने मेंटेन करें अर्बन फॉरेस्ट। तो आप इससे सेवन्थ का डी कर सकते हैं, इसलिए आप हमें शाबाशी दे सकते हैं। जो हमें सुनते आए हैं उनके लिए भी अच्छी बात है।
एट्थ का ये जो उन्होंने पूछा था लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड ना, आज तक देखिए दो हज़ार छः पाँच से पहले ये लोग पूछते थे इन चीज़ों को, क्योंकि हम लोगों ने analysis कर रखे हैं नाइनटीन नाइन्टी एट से लेकर analysis किए हुए हैं मैंने एग्जाम्स के, क्योंकि हमने टू थाउजेंड नाइन में फर्स्ट अटैम्प्ट दिया था तो हम उस टाइम दस बारह साल का analysis देखते थे, तो उस टाइम दो हज़ार छः से पहले पूछा करते थे ये स्पोर्ट्स अवार्ड्स ये सब, अब नहीं पूछते हैं। तो इसका आंसर मैं बताऊँ ना बताऊँ ये तो आपको गूगल से पता चल जाएगा। तो इसको हम कहेंगे डिफिकल्ट है, वेरी डिफिकल्ट कहेंगे, ये नॉर्मल स्टूडेंट्स नहीं करके आएंगे। नाइन्थ आया था consider the following statements in respect of thirty second summer Olympics. ये क्वेश्चन अगर जिन्होंने लास्ट ईयर का analysis अच्छी तरह हिंदू न्यूज़पेपर पढ़ा होगा वो कर सकते हैं। अगर हम अपनी बात करें तो हमने एक नोट बनाया था इन जून या जुलाई में बनाया था, इसमें हमने स्पोर्ट्स पेज पे ये किया था कि ओलंपिक मोटो जो था फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर का, उसको अपडेट करके फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर टुगेदर कर दिया गया था। ठीक है, फास्टर हायर स्ट्रॉन्गर टुगेदर। तो इस वजह से ये मोटो तो फिर इसका अ न्यू वर्ल्ड तो बेकार है स्टेटमेंट, फर्स्ट को आप एलिमिनेट कर सकते हैं। सेकंड जो है sport climbing, surfing, skateboarding, karate and baseballs. अगर आप मेरे से पूछेंगे तो मैं ये कहूँगा कि अगर आज मैं होता तो मैं रिस्क लेता, क्योंकि फर्स्ट स्टेटमेंट मुझे पता है, सेकंड में मैं रिस्क ले सकता था, या तो मैं कहता नीदर वन not to या टू ओनली। ठीक है, तो इसका आंसर वैसे टू ओनली है, बट जिन्होंने लास्ट ईयर का analysis देखा होगा उनके लिए बहुत ईजी होगा, क्योंकि ये सब चीज़ डिस्कस की गई थी। बट हमने जो analysis है सेकेंड जनवरी से स्टार्ट किया है तो उसमें ये सब कुछ नहीं आया था, और फर्स्ट स्टेटमेंट एक बार रिपीट हुई थी तो हमने ये डिस्कस किया था। टेंथ में था कंसिडर the following statements, इसको भी मैं टफ में ही कहूँगा क्योंकि इसको भी हमने आई सी सी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप्स ये सब नहीं आता था, पूछा जाता था तो स्टेट सर्विस एग्जाम्स में फिर पूछ लेते थे, बट जनरली इन चीज़ों को नहीं पूछा जाता है। तो इसको भी आप कहीं से भी देख लीजिएगा। इसको आप इसको अगर आप देखेंगे भी तब भी कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इस बार भी कोरोना की सिचुएशंस थी तो थोड़ा सा इन्होंने बेसिक्स पूछे हैं, फैक्चुअल्स पूछे हैं, हर बार ऐसा नहीं होगा। टेंथ को अगर आप स्ट्रॉन्ग में रखेंगे या डिफिकल्ट में रखेंगे तो एक बार इसको साइड करते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन की बात करते हैं। वैसे अगर इसका आंसर आपको जानना है तो ये सी है, बट ये जो क्वेश्चन है ना, अगर आप मुझसे पूछेंगे राइट टू the city, ये जुलाई अगस्त के टाइम पे हिंदू में आया था इसके बारे में, बट हमारे analysis में इसका नहीं है क्योंकि उसके बाद ये कभी रिपीट नहीं हुआ है। But July and August August two thousand twenty में ये इसके बारे में जिक्र चल रहा था। इसका आंसर है सी, और इसको भी हम डिफिकल्ट कैटेगरी में रखेंगे। लास्ट में मैं बताऊंगा कि कितने डिफिकल्ट थे, कितने ईजी थे, कितने मॉडरेट थे। तो इलेवेंथ के अगर किसी ने अच्छी तरह analysis किया था लास्ट ईयर न्यूज़पेपर का तो उसके लिए ये आंसर बहुत ईजी होगा, बट जिन्होंने नहीं किया है, जो लोग analysis इतना अच्छी तरह नहीं करते हैं, उनके लिए मॉडरेट टू डिफिकल्ट रहेगा। उसके बाद हम करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर है बी, टू ओनली। अब इसकी जो वजह है वो ये है कि जुडिशियल कस्टडी आजकल न्यूज़ में बहुत चल रहा था, लास्ट ईयर बहुत चला था, अब आर्यन खान की वजह से बहुत चल रहा है। बट जनरली ये स्टूडेंट्स ने अटैम्प्ट नहीं किया होगा, ना ही कर पाएंगे, क्योंकि ये बहुत out of the box question था। इसको हम डिफिकल्ट कैटेगरी में रखेंगे कि इसको हमने नहीं किया है। हम सिर्फ अभी वो बता रहे हैं कि जैसा बच्चा पेपर दे के आता है और कौन कौन से क्वेश्चंस वो अटैम्प्ट करता है। और प्लीज़ ये मत सोचिएगा कि सर अभी आप तो घर में बैठ के बता रहे हैं, जब हम सिचुएशन वो होती है, जब हम एग्जाम दे रहे होते हैं उस टाइम दिमाग नहीं चलता है, तो मैं उसी हिसाब से बता रहा हूँ। क्योंकि भैया आप हमें क्या बताएंगे, हमने जो हम चार पाँच का ये ग्रुप है बना हुआ है, THINK DIFFERENT चैनल जो हमने बनाया है, हम लोगों ने छः छः अटैम्प्ट्स दिए हुए हैं, तो हमें पता है कि कैसा गुजरती है, क्या गुजरती है आदमी के ऊपर जब वो अटैम्प्ट दे रहा होता है। तो ये मत सोचिए कि हमें नहीं पता वो सिचुएशन कैसी होती है। हमने लेटेस्ट टू थाउजेंड नाइनटीन तक दिया हुआ है, तो हमें सारी सिचुएशंस पता है। इसलिए हम इस ट्वेल्थ क्वेश्चन को डिफिकल्ट में रख रहे हैं क्योंकि ये क्वेश्चन नहीं किसी ने अटैम्प्ट किया होगा, मारा होगा तो तुक्का मारा होगा, वो गलत है। उस पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, with reference to India, when a prisoner makes out a sufficient case, parole can not be denied to such prisoner because it becomes a matter of right. ये तो सरासर गलत स्टेटमेंट है। किसी को भी अगर थोड़ी सी भी नॉलेज होगी तो उसको पता होगा कि जो पेरोल है वो राइट नहीं होता है। सेकंड पॉइंट है, state governments have their own prisoners release on parole rules. अब आप ये सोचेंगे कि ये क्वेश्चन कैसे आएगा, कैसे हम सॉल्व करेंगे। देखिए हमने इसका ना analysis में कर रखा है, थर्टींथ जैन को शायद किया था या जनवरी में किया था, मुझे इतना याद है, मुझे याद नहीं है पक्का डेट कौन सी थी। आप जनवरी का कभी भी सारे analysis सुन सकते हैं। ये देखिए लास्ट में हमने इसके लिखा हुआ है कि prisons is in the state list as is public health. ठीक है, तो इसका मतलब प्रिजन्स जो है स्टेट लिस्ट में है, तो स्टेट गवर्नमेंट्स का ही प्रिजनर्स के रिलीज के ऊपर पेरोल्स के रूल्स चलते हैं, तो इसलिए थर्टींथ का बी, तो ये भी हम अपने आप को शाबाशी देंगे कि हमारे analysis में से आया है। उसके बाद है at the national level which ministry the nodal agency जो फॉरेस्ट राइट एक्ट का करती है। अगर हम बात करें अपने analysis की तो ये हमने डिस्कस किया था, पेज थ्री पे आया था, तो हमने कहा था कि under forest right act ministry of tribal affairs vest right of ownership with scheduled tribes and traditional forest dwellers. और इसका डिटेल्ड analysis जो बैम्बू का या अदर फॉरेस्ट प्रोड्यूस का हमने कहा था कि प्लीज़ रेफर फोर्टीन मार्च, तो ऑब्वियसली मार्च के बाद ही हमने analysis में लाए होंगे, तो ये हमारे में से ही analysis में से आया है। तो अगर आपने हमारा analysis सुना होगा तो आप ये आंसर कर सकते हैं, तो इसको हम शाबाशी देंगे अपनी। उसके बाद है कि legislation which offers confers on the executive और administrative authority as unguided and uncontrolled discretionary powers in the matter of application of law violates which one of the following. अब बात क्या है कि फिफ्टींथ का जो क्वेश्चन है, अब आप मुझसे पूछेंगे कैसे हम करेंगे। ये देखिए हमने ये भी डिस्कस किया था। देखिए इसमें लिखा है पेज नाइन का, अगर आप देखेंगे कि हमने analysis किया था, I think जुलाई में किया था ये, कि the actions और decisions by the officers are not to benefit them but as a custodian of public funds and in the interest of administration some decisions are bound to be taken. It is always open to the High Court to set aside the decision which does not meet the test of judicial review. ये हमने डिस्कस किया था कि देखिए कभी भी अगर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी अनगाइडेड और अनकंट्रोल्ड डिस्क्रिशनरी पावर कर रहा है तो उसके ऊपर हम आर्टिकल कौन सा लगेगा, judicial review, that is C article thirty two. तो ये हम अपने आप को शाबाशी देंगे कि हमारे में से आया है, हमने डायरेक्ट यही चीज़ें डिस्कस की हुई हैं। तो सुनिए जो हमारे स्टूडेंट्स जो हमारे को सुनते आए हैं कि देखिए आप अगर आप अच्छी तरह हमें फॉलो करेंगे तो टू थाउजेंड ट्वेंटी टू की तो मैं बता रहा हूँ प्रीलिम्स में आपको एक क्वेश्चन नहीं निकलेगा कि जो हमारे बिना हो। उस पर सिक्सटीन पे था कि which one of the following of Indian polity is an essential feature that indicates that it is federal in character. देखिए अब बात क्या है कि ये बेसिक पॉलिटी है, फेडरल के अगर आपने करेक्टरिस्टिक्स पढ़े होंगे कि यूनिटरी के कौन से होते हैं, फेडरल कौन से होते हैं, page chapter one two three में सब कुछ यही दे रखा है। तो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी जो है ना, सबसे important, one of the important character है फेडरलिज्म में, ठीक है। तो ए है इसका answer. Union government has elected representative, इसका क्या मतलब होता है? ये मतलब बाकी तीनों ऑप्शन ही गलत हैं। जैसे ही आपने देखना था इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, सीधा ए को मार्क करना था, दूसरे टर्म्स पढ़नी ही नहीं चाहिए थी आपको। उसके बाद है सेवनटीन का, which one of the best defines the term state. मैं सीरियसली बता रहा हूँ, अगर मैं एग्जाम दे रहा होता तो मैं इसको उसी टाइम छोड़ देता, क्योंकि इतनी बड़ी बड़ी टर्म्स अगर मैं पढ़ने बैठता तो मैं कंफ्यूज हो जाता, तो इसलिए मैं ये क्वेश्चन अटैम्प्ट ना करता, या मैं सॉरी या मैं एक काम करता कि जब मेरा पेपर सारा हो जाता और मैं सेकंड रिवीजन पे आता तब मैं देखता इसको, मैं इसको राउंड मारता और अभी इसको मैं कहता कि भैया थो, थोड़ी देर रुक जाओ। तो इसलिए मैं सीधा जाता एटीन्थ पे। With reference to Indian judiciary, any retired judge of the Supreme Court of India can be called back to to sit and act as a Supreme Court judge by the Chief Justice of India with prior permission of the President of India. ये बहुत बेसिक पॉलिटी में भी लिखा हुआ है और हमने अपने लेक्चर्स में भी कई बार डिस्कस किया था। जब वैकेंसीज चल रही थी तो सी जे आई ने भी कहा था कि ये हम लोग जो रिटायर्ड जजेस हैं उनको ले आते हैं, चाहे हाई कोर्ट में हो चाहे सुप्रीम कोर्ट में हो। तो फर्स्ट पॉइंट is right, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस भी किया था और आपकी बेसिक पॉलिटी में भी आता है। और High Court in India has the power to review its own judgment as the Supreme Court does, बिल्कुल ठीक बात है, ये under article two two six भी आता है ये। तो ये वन एंड टू दोनों ही ठीक हैं और बेसिक पॉलिटीज़ में है, ऐसा कुछ नहीं है। कई बार न्यूज़ में भी आया, हमने analysis में कई बार बताया भी है ये, ठीक है। उसके बाद है विद रेफरेंस टू इंडिया, देखिए there is only one citizenship and one domicile, ठीक है, ये तो ठीक है आंसर। उसके बाद citizen by birth only can become, देखिए हमने देखा था हेड ऑफ स्टेट जो है जिसको प्रेसिडेंट भी कहा जाता है वो बन सकते हैं citizen of India by birth, specifically नहीं लिखा है, तो सेकंड गलत है। अगर आप देखेंगे थर्ड की बात आती है, foreigner once granted the citizenship can not be deprived of it under any circumstances. ऐसा कभी हो सकता है? यहाँ के जो सिटीजन्स हैं उनको डिप्राइव कर सकते हैं, ये तो फॉरेनर की बात हो रही है। तो सीधे सीधी बात नाइनटीन का ए ठीक है। उस पर लिखा है which one of the following factors constitute best safeguard of liberty. अब ये ना लिबर्टी की बात आ रही है। अब अगर मैं लिबर्टी की बात करूंगा तो मैं सबसे पहले तो या तो ए को ठीक करूंगा, और कमिटेड जुडिशरी वो ही लिबर्टी को सेव कर सकती है, या मैं बात करूंगा डी की सेपरेशन ऑफ पावर्स कि देखिए जो मंत्रिमंडल है वो सब कुछ नहीं कर सकता विदाउट लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर ज़्यादा नहीं कर सकती क्योंकि उसके ऊपर जुडिशरी बैठी है। तो सेपरेशन ऑफ पावर्स भी ठीक है, कमिटेड जुडिशरी भी ठीक है। अब ये डिपेंड करता है यूपीएससी क्या किसको ठीक देगी। उसके बाद पेज क्वेश्चन ट्वेंटी वन है, water can dissolve more substances than any other liquid because, मैं सीधा सीधा इस आंसर को छोड़ देता हूँ, इसको हम डिफिकल्ट में रखेंगे। वैसे आप लोगों के लिए बता देता हूँ it is a, मगर इसको हम डिफिकल्ट, आप टेंशन मत लीजिए, मैं न्यूज़ मतलब एक अलग से पेपर में लिख रहा हूँ कौन से डिफिकल्ट है, कितने क्वेश्चंस मॉडरेट है, कितने ईजी हैं। तो इसको हम डालेंगे डिफिकल्ट में कि मैं अगर ये पेपर दे रहा होता तो मैं सॉल्व ना करता। उस वक्त ट्वेंटी टू की बात होगी। ट्वेंटी टू ये अराउंड ना, ये अगर मैं इसकी बात करूँ जिन्होंने अच्छी तरह analysis करा है उनके लिए बहुत ईजी होगा, क्योंकि ट्वेंटी टू का जो आंसर है वो सी है, ठीक है। अब सॉरी मैं नीचे करना भूल गया, सी है वन एंड थ्री, क्योंकि ये ना अगस्त और अक्टूबर के टाइम पे, एक सेकंड मैं देख लेता हूँ क्या लिखा है, हाँ अगस्त एंड अक्टूबर के टाइम पे ये न्यूज़ में चला था।
और तब साफ साफ इसके ऊपर ये था कि सोडियम लैम्प्स की जो है लॉन्गर लाइफ स्पैन नहीं होता है then L E D lamps, ठीक है। तो अगर टू को हम गलत करते हैं तो आपका एलिमिनेशन टेक्निक से वैसे ही बी और डी खत्म हो जाता है, ए और सी रह जाता है। और ये बिल्कुल ठीक कहा है कि सोडियम लैम्प जो है three sixty degrees, but L E D में ऐसा नहीं हो सकता, तो ये बात बिल्कुल ठीक है। तो वन एंड थ्री, ठीक है, ये अगर आपने किसी ने लास्ट ईयर का analysis करे होंगे, हमने जनवरी से शुरू किया था, उसके बाद कभी नहीं आया इसके बारे में, मगर अगर लास्ट ईयर किसी ने किया होगा तो अगस्त में भी था और अक्टूबर में भी था इसके बारे में। उसके बाद आती है term question number twenty three, the term A C E two is talked about in the context of, ये था, इसका आंसर है स्प्रेड ऑफ वायरल डिजीज़। अच्छा, अब आपको मैं बता दूँ ये क्या आया था, ये क्यों आया है क्वेश्चन और क्यों ये कब आपने देखा होगा करंट अफेयर्स में, ये अराउंड मार्च में भी और दिसंबर में भी two thousand twenty A C E two के बारे में पूरी चर्चा हुई थी। तो अगर किसी ने अच्छी तरह हिंदू न्यूज़पेपर का analysis किया होगा, जैसे अब हम कर रहे हैं आजकल जनवरी के बाद से, तो ईजिली ये स्प्रेड ऑफ वायरल डिजीज़ आप कर सकते हो। एस टू जो है वायरल डिजीज़ स्प्रेड का है। उसके बाद था bisphenol A, a cause of concern is a structural component in the manufacture of which of the following plastics. देखिए ये हमने डिस्कस किया था, अब इसके बारे में बताता हूँ हमने कैसे किया था। ये देखिए पेज फोर पे आया था एक बारी, क्योंकि एक्चुअली क्या न्यूज़ ये थी कि बेबी के बॉटल्स में भी बिस्फेनॉल ए मिल रहा है अभी भी बैन होने के बाद। तो हमने इसका डिस्कस किया था, थोड़ा सा बनाया था कि बिस्फेनॉल ए जो है ये is found in polycarbonate plastics, और ये पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक्स जो है often used in containers that store food and beverages such as water bottle. तो ये भी हमारे analysis में से आया है, तो अपने आप को शाबाशी देंगे हम लोग, ठीक है। उसके बाद आपका इसका हो गया मतलब बी। ट्वेंटी फाइव ट्रिक्लोसान, ट्रिक्लोसान जो है ये नवंबर में न्यूज़ में था टू थाउजेंड ट्वेंटी में, उसके बाद कभी न्यूज़ में नहीं आया, तो इसलिए हम नहीं जानते इसके बारे में। हम जानते हैं बट जिन्होंने analysis नहीं किया होगा वो नहीं जानते होंगे, उनके लिए डिफिकल्ट में रखेंगे हम इसको। बट अगर हम इसकी बात करें तो डी टॉयलेटरीज है, ये सोप्स में, पेस्ट्स में, इन सब में मिलता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं which of the following is the reason why astronomical distances are measured in light years. देखिए अगर ये मैं बेसिक्स की बात करूँ ना तो आदमी कहेगा speed of always light is always same, इस वजह से हम लाइट ईयर्स की बात करते हैं। बट इसको हम रखेंगे डिफिकल्ट में, क्योंकि हर आदमी साइंस बैकग्राउंड को नहीं होता है, तो हो सकता है वो नहीं कर पाए, तो इसको हम रखेंगे डिफिकल्ट में, ठीक है। उसके बाद आता है twenty seventh, we adopted British model in parliamentary democracy. अब पहली पॉइंट है as regards the British parliament is supreme और sovereign, but in India the power of the parliament to legislate is limited. बिल्कुल ठीक बात है, फर्स्ट का ऑप्शन ठीक है। सेकंड लिखा है in India matters related to the constitutionality of amendment of an act of the parliament are referred to the constitutional bench by the Supreme Court. ऐसा कुछ नहीं है, कई बार थ्री जज बेंच भी बैठता है, फाइव जज बेंच भी बैठता है, तो सेकंड तो सरासर गलत है और इसका ए ठीक है। अब बात आती है कि ब्रिटिश पार्लियामेंट, ये आपने देखा होगा फर्स्ट सेकंड थर्ड जहाँ पे यूनिटी फेडरल की होती है ना बातें, आजकल इसमें से क्वेश्चन आने लगे हैं, पहले नहीं पूछे करते थे, तो उसको अच्छी तरह करिए, थोड़ा सा बेसिक्स अपने इंप्रूव करिए, क्योंकि हम लोगों को तो देखिए दस बारह साल का एक्सपीरियंस है, तो हमें तो आदत हो गई थी कि हमें मतलब हम पॉलिटी पढ़ने बैठते थे तो हमें पता होता था कि उसके अंदर से क्या क्या निकालना है। बट जो नए बच्चे हैं या दो तीन साल से कर रहे हैं या दो तीन अटैम्प्ट दे चुके हैं फिर भी नहीं कर पा रहे हैं, उन वो लोगों में प्रॉब्लम क्या रहती है, इसलिए हमने अपने चैनल का नाम ही THINK DIFFERENT रखा है कि कैसे अपने आप को सोचना कि क्या चीज़ उसमें से पढ़ने वाली है, सिर्फ उतना ही पढ़ो, ज़्यादा लंबा चौड़ा पढ़ने की ज़रूरत कभी नहीं होती है।
यूपीएससी कभी आपको किताबी कीड़ा नहीं समझ के आपको एग्जाम दे रही है, वो कह रही है कि भैया आपको इतना स्मार्टनेस होनी चाहिए कि कैसे उसमें से निकालो आंसर। उस पर ट्वेंटी एट था, with reference to the union government consider the following statement. देखिए सीधी बात है, अगर मैं ये क्वेश्चन पढ़ता मैं ये छोड़ देता, ठीक है, ये आउट ऑफ the box, ये चाहते हैं कि बच्चा कंफ्यूज हो, टाइम, तो ऐसे आंसर को आ, छोड़ देते हैं, बट ये डी या बी होना चाहिए इसका, हर जगह कंफर्मेशन भी नहीं थी। तो मैं अगर अपनी अपनी बात करूँ तो मैं अटैम्प्ट दे रहा होता तो मैं ट्वेंटी एट को छोड़ देता उसी टाइम। इतनी बड़ी मैं इस टाइम स्क्रिप्ट पढ़ता भी ना पढ़ता तो मैं एक बारी वेट करता कि सेकंड राउंड में देखेंगे। राइट टू प्रिवेसी, ये तो मैं कई लेक्चर्स में, एक नहीं कई कई बार लेक्चर्स में अगर मैं बात करूँ तो ट्वेंटी नाइन्थ की अगर हम एन एफ आर ये देख रहे हैं अपने national automated facial recognition system का हमने एडिटोरियल डिस्कशन की थी कि इम्पैक्ट करेगा राइट टू प्रिवेसी को। राइट टू प्रिवेसी हमने बहुत बार डिस्कस करी है, it is under article twenty one, एक नहीं कई लेक्चर्स में करा है, तो इसको हम शाबाशी देंगे अपने लिए। थर्टीएथ की बात करूँ तो it will be difficult question, क्योंकि ऐसा कुछ there is no law restricting the candidates. देखिए इसमें अगर मैं पूरी तीनों स्टेटमेंट्स पढ़ूँ तो मैं तीसरा तो सरासर गलत मानूंगा, क्योंकि अगर वो सारी जगह से जीतता तो उसको ही बेयर करने पड़ेंगे कॉस्ट, एक्सपेंसेस बेयर करने पड़ेंगे, तो बेतुकी स्टेटमेंट है। तो तीन तो मैं गलत करूँगा ही, तब भी मुझे कन्फ्यूजन होगी ए एंड बी में, क्योंकि अगर दोनों में से अगर एक भी बात ठीक है तो दोनों बातें ठीक लग रही हैं, क्योंकि अगर देवीलाल कंटेस्ट किया था थ्री लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसीज से तो इसका मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट तो ठीक ही होगी, और अगर फर्स्ट स्टेटमेंट ठीक है तो माइट बी कि सेकंड भी ठीक हो। तो मैं इसमें फिर वन एंड वन ओनली करूँगा अगर मेरा दिमाग चलेगा तो उस टाइम। उस बाद मैं बात कर रहा हूँ vegetation of savanna consist of grasslands. इसमें अगर मैं बात करूँ ना तो ये बहुत बेसिक्स का ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। अगर किसी ने ज्योग्राफी जिसको पता है, लोग मैं सुन रहा था कह रहे हैं कि सर एन सी ई आर टी किसी काम की नहीं, ये नहीं है वो नहीं है, जिसको पता है ना कि एन सी ई आर टी में से कैसे क्वेश्चंस आते हैं और कैसे उसमें से क्रक्स क्या निकालना है, ताकि आपका लेक्चर भी बने छोटा सा, आपको पढ़ना भी रिवीजन के टाइम भी कम पड़े और आपको पता हो कि कैसे मुझे डार्ट जो है बुलजाय मारना है। तो इसमें अगर आप देखेंगे ना तो इसका आंसर जो है बहुत ईजी निकलता है। देखिए बरोइंग एनिमल्स और टर्माइट्स की वहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। फायर की हम देखते हैं कि आपने देखा होगा अमेजोन में भी फायर होती रहती है, कहीं भी फायर होती रहती है, तो सावना के पास फायर का डर रहता है। हर्बीवोरस का हम देखते हैं कि वो वेजिटेशन खा जाते हैं। सीजनल रेनफॉल की बात हम समझ सकते हैं। टू थ्री तो हमें पता था है ही ठीक, बट हम टू थ्री का ठीक होते ही हमें पता चल जाता है सी ठीक है। सॉइल प्रॉपर्टीज़ चाहे आपको ना भी पता हो तो टू थ्री का होते ही आपको सीजनल रेनफॉल रेन आंसर मिल जाएगा, तो it is सी। उसके बाद आता है with reference to the water on planet earth. देखिए अगर मैं इसकी बात करूँ ना, एक टेंथ की पता नहीं नाइन्थ की एन सी ई आर टी ज्योग्राफी है जिसमें ना पहला चैप्टर ही ये वाला है, क्योंकि मेरे को भी अब दो साल हो गए हैं छोड़े हुए, हमने बस लेक्चर्स बना लिए हैं। The amount of water in the rivers and lakes is more than amount of ground water, ये सरासर गलत स्टेटमेंट है। और हाँ, पोलर आइस कैप्स और ग्लेशियर्स की बात करें तो उनका अमाउंट ज़रूर ज़्यादा है, तो इसकी जो क्वेश्चन है वो बी बी है। टेंथ या नाइन्थ में इसके फर्स्ट चैप्टर में ही है ये, अगर आप पढ़ेंगे ध्यान से, अगर हमने पढ़ा होगा तो ये आप इजीली सॉल्व कर देते, तो इसको ईजी क्वेश्चन मानेंगे। Thirty three, टैमरिन, ड्रम स्टिक, इन सब की बात करूँगा। ये कभी भी इतना बेसिक्स कोई नहीं पढ़ता, अब पढ़ा भी होगा कोई याद नहीं होगा, तो इसको हम रखेंगे डिफिकल्ट में और इस क्वेश्चन को छोड़ देंगे। अब आते हैं थर्टी फोर पे, the black cotton soil of India has been formed due to the weathering of. अगर मैं ये बात करूँ तो इतना ईजी क्वेश्चन है ये ज्योग्राफी का, बेसिक ज्योग्राफी का, कि सबको पता है जो ब्लैक कॉटन सॉइल है वो वॉल्केनोज वाली है जो डेक्कन प्लेटू में मिलती है, तो सीधा सीधा फोर का बी, ठीक है। उस पर आते हैं हम रिकॉम्बिनेंट वेक्टर वैक्सीन। अब आप पूछेंगे कि सर ये क्या यहाँ से आ गया, बताओ, ये भी तो अगर देखा जाए तो करंट अफेयर्स का है। देखिए इसका जो आंसर है वो सी है, ये हमने डिस्कस किया था। चलिए अब आपको बताता हूँ क्या डिस्कस किया था हमने। ये देखिए, vaccines work by training the body, virus and bacteria वाला तो आपका एक पार्ट आ गया। और सबसे नीचे देखिए उसमें लिखा है D N A vaccines work by injecting genetically engineered plasmid containing the D N A sequence. अगर किसी को डाउट हो तो ये मेरे ख्याल से ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी का अगर आप लेक्चर सुन लेंगे हमारा, तो आपके ना ये रिकॉम्बिनेंट वेक्टर वैक्सीन्स वैक्सीन्स के बारे में सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो ये हम लोगों ने डिस्कस किया था कि जेनेटिक इंजीनियरिंग is applied, बिल्कुल ठीक बात है, और bacteria and viruses are used as vectors, दोनों इकट्ठे नहीं होते, अलग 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 मेडिसिन के लिए होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। ये हमने analysis किया था। मुझे इसकी डेट इसलिए याद है क्योंकि एक बार ये न्यूज़पेपर में नहीं आया था, बट कई बार स्टूडेंट्स के कहने के सर हमें D N A R N A vaccine समझ नहीं आ रहा, प्लीज़ समझाइए। तो हमने ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी को इसका analysis में समझाया था, एक ले मैन लैंग्वेज में ऐसा समझाया था कि आपके दिमाग में हमेशा के लिए बस जाए। उस वक्त कहते हैं in the context of hereditary disease passing on mitochondrial, मैं ये आंसर छोड़ देता, सीधी सी बात है, ये बहुत बेसिक साइंस से आया है। I would have left this question, और अगर इसकी आंसर की बात करूँ तो it is two only, but मैं इसको छोड़ देता, तो इसको भी हम रखेंगे डिफिकल्ट में। Bollgard one and Bollgard two की बात करें तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन था। ये देखिए हमने इसका analysis देखा था, आ, देखिए बिजनेस पेज पे आया था बॉलगार्ड टू के बारे में कि मॉन्सेंटो की सेकेंड जनरेशन इंसेक्टिसाइडल टेक्नोलॉजी है फॉर कॉटन। सपोज मतलब उसका सोचा ये था कि वो प्रोटेक्ट करेगी क्रॉप्स को अगेंस्ट पिंक बॉलवॉर्म, बट जो पेस्ट है उन्होंने वो रेसिस्टेंट हो गए इस टैक्सेंस को। तो हमने ये analysis किया था और उसके बाद मैंने आपको डेट्स भी दी थी कि इसके बारे में डिटेल में जानना है तो नाइनटीन्थ जून के analysis में सुनना। तो ये मेरे ख्याल से जुलाई पता नहीं अगस्त में हमने देखा था, बिजनेस पेज पे था, और ये नाइनटीन्थ जून को हमने रेफरेंस दे दिया था कि इस डेट पे जाके आप और भी इसके बारे में सुन सकते हैं। ये जो बॉलगार्ड टू है ये नाइनटीन जून को नहीं किया था, ये हम अगर कोई हमारे analysis सुनते हैं उनको पता होगा कि हम लोग ये पढ़ाने के बाद डेट्स दे देते हैं, तो जो उससे कनेक्टेड डेट्स हैं वहाँ जाके आपका डिटेल analysis सुन लीजिएगा। तो ये हमारा डिस्कस किया हुआ था, तो इसका सीधा सीधा निकलता है थर्टी सेवन का बी। अब आते हैं थर्टी एट पे, in a pressure cooker the temperature which the food is cooked. देखिए ऐसे आंसर हम पहले ही क्वेश्चन छोड़ देते थे क्योंकि किसी का बाप अगर साइंटिस्ट भी होगा ना तब भी वो ये क्वेश्चन नहीं कर पाएगा। तो ऐसी चीज़ों को भैया राम राम करो और आगे चलो। देखेंगे लास्ट में हमने कितने सही किए हैं, कितने गलत लग रहे हैं, कितने हम पक्का श्योर हैं, उसके बाद देखेंगे कि रिस्क कितनों में लेना है। फिर हम आएंगे थर्टी नाइन पे, which of the above can be cultured. तो इसका आंसर है A one and two, but मैं भी ये छोड़ देता क्योंकि मैं कंफ्यूज था या मैं गलत भी कर सकता था, मैं उसका वन टू एंड थ्री करता। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी।
अब फोर्टी की बात करेंगे कि उसमें लिखा है adenoviruses have single stranded D N A genomes whether whereas retroviruses have double stranded D N A genomes. ये सीधी सी बात है, गलत है, ये उल्टा लिख दिया इन्होंने। और common cold common cold is sometimes caused by an adenovirus whereas AIDS is caused by retrovirus, ये बिल्कुल ठीक है। और ये हमने एक दो लेक्चर्स में जब डी एन ए और आर एन ए के वैक्सीन के बारे में डिस्कस किया था ट्वेंटी नाइन जनवरी के बाद, तो हमने एडिनो वायरस और इसके बारे में बात की थी। बहुत ढूंढा, मुझे मिल नहीं रहा था कहीं, हमने क्योंकि नोट्स नहीं बना रखे थे कि हम इसको कब डिस्कस किया, कब हम डेट वाइज बनाना भूल गए थे, बहुत लेट शुरू किया था, तो इसमें मेरे को नोट्स नहीं थे तो मैं ढूंढ नहीं पाया। जितने क्वेश्चन हम ढूंढ सकते थे ढूंढे, बट ये मिला नहीं। अब फोर्टी वन आता है कि पर्माकल्चर फार्मिंग डिस्करेजेस, ये जो आंसर है ना, अगर मैं देखता तो permaculture farming discourages monoculture practice, बिल्कुल ठीक बात है। और conventional chemical farming monoculture practices are predominant, बिल्कुल ठीक बात है। ये जो है बेसिक ज्योग्राफी का आंसर है। अगर मैं आपको बता दूं, कई जो बच्चे होते हैं कि वो ज्योग्राफी में क्या होता है अनाप शनाप पढ़ते रहते हैं, जो बेसिक चीज़ें हैं जिनको पढ़ के आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकेंगे, अटैम्प्ट कर सकेंगे, वो भूल जाते हैं। तो कईयों को पता ही नहीं होता कि कन्वेंशनल केमिकल फार्मिंग क्या होती है और पर्माकल्चर फार्मिंग क्या होता है। तो अगर मैं इसके पॉइंट्स पढ़ता तो मैं देखता थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट में लिखा है कि conventional chemical farming is easily possible in semi arid regions. जब मैं ये पढ़ता तो मैं कहता भैया तीन को तो हटाओ, तीन को हटाते ही मेरे पास आंसर आ गया वन, क्योंकि मैंने देख लिया था, तो हम आता आंसर बी, क्योंकि कन्वेंशनल केमिकल फार्मिंग सबसे डिफिकल्ट होती है सेमी एरिड रीजन्स में। With reference to palm oil अगर हम बात करें तो हमने पाम ऑयल की बात की थी। अगर मैं बताऊँ बहुत डिटेल में नहीं करूँगा, कुछ पॉइंट हमारे रह गए थे जिसमें हमने कहा था कि पाम ऑयल जो है, आ, ये देखिए यहाँ देखिएगा, in India ninety four percent of its palm oil is used in food products, especially for cooking purpose. It is used extensively in the production of detergents, plastic, cosmetics and biofuels. Cosmetics and biofuels. तो ये आपका सेकंड और थर्ड तो आपका हो गया, ठीक है, टू एंड थ्री ठीक हो गया। फर्स्ट की बात करें, the palm oil tree is native to north South East Asia, ये हमने पॉइंट नहीं किया था, sorry, I am really very sorry. तो आपका मेरे हमारे analysis से मैं शाबाशी दूंगा, टू एंड थ्री तो हो सकता है, आप रिस्क ले सकते हैं बी और डी में, ये तो रैंडम वाली बात हो जाती है, प्रोबेबिलिटी वाली बात हो जाती है, तो अब ये आपके ऊपर है कि आप क्या करते हो उस टाइम। बट मैं होता तो मैं रिस्क लेता और मैं जो है टू एंड थ्री करके आता, क्योंकि मुझे पता है नेटिव नहीं है साउथ ईस्ट एशिया का, वहाँ उग रहा है, बाद में आया था, इंट्रोड्यूस हुआ था, नेटिव नहीं है। उसके बाद मैं बात करूँगा इंडस रिवर सिस्टम की। ये बहुत बेसिक ज्योग्राफी है, इसमें मतलब मुझे सोचने की जरूरत ना पड़ती है, it is Sutlej. अगर आप पूछेंगे कैसे तो इलेवंथ की ज्योग्राफी में आपको इसका आंसर मिल जाएगा, वहाँ ईजिली दे रखा है इसके बारे में। अब हम बात करेंगे with reference to India, Didwana, ये सरगोई, ये सारी बातें कि क्या हैं, वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन है, मैं डालूंगा इसको, मैं छोड़ देता। वैसे अगर आप लोगों को मैं बता दूं, बाद में तो मैंने गूगल पे सर्च मार लिया, ये सलाइन लेक्स हैं, बट मैं इस आंसर को छोड़ देता। फिर उसके बाद आता है फोर्टी फाइव का, हम इसकी बात करें तो मैं इसको थोड़ा सा डिफिकल्ट मानूंगा, बट हमने कुछ चीज़ें इसमें डिस्कस करके देखिए, ब्राह्मणी जो है हमने डिस्कस किया था, जैसे देखता हूँ मैं आपको बताता हूँ, पेज फाइव भीतरकनिका हमने कहा था नोटिफाइड रामसर वेटलैंड है। ये सारी बात हुई थी कि मासिव डाइवर्शन हो रहा है फ्रेश वाटर का फ्रॉम ब्राह्मणी रिवर बेसिन में। तो हमने कहा था कि ब्राह्मणी रिवर जो सारा हमने डिस्कस किया था, Brahmani river basin, Kharasrota river, Kharsrota river, ये दोनों वहाँ से निकलती हैं। तो ब्राह्मणी तो मुझे श्योर था, वन तो श्योर है मेरा, तो वन एंड टू या वन एंड थ्री। बट मैं इसलिए ईजी मानता हूँ इसको क्योंकि सुबर्ण रेखा का हमने वैसे भी न्यूज़पेपर में कई बार पढ़ा है और हमने आप लोगों को लिखा हुआ नहीं है, बट मैंने आपको वैसे ही वर्डिंग्स में बहुत बार बताया कि सुबर्ण रेखा जो है वो छोटा नागपुर प्लेट्यू उस साइड से निकलती है, तो वो आंसर नहीं हो सकता था। तो मैं वन एंड टू करता और वन एंड टू आंसर ठीक है इसका, बट मैं आपको ये डिफिकल्ट में ही डालूंगा। कई बच्चे होते हैं जिन्होंने नहीं पढ़ा होता, बट अगर आप हमारा analysis सुनते तो आप वन तो श्योर होते, आप टू और थ्री में कंफ्यूज होते तो आपका थोड़ा सा सिचुएशन ये होती कि हो सकता है ठीक हो, हो सकता है गलत हो। Forty six question, the Global Ocean Commission grants licenses for seabed exploration and mining in international waters. India has received license for seabed mineral exploration, rare earth minerals are present. ये तो हमने सीधा सीधा डिस्कस किया था, ये जून के टाइम पे डिस्कस किया था। देखिए इसमें क्या लिखा है, India has been allotted a site of, आपको दिख रहा है, मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, कि India has been allotted a site of seventy five thousand square kilometre in the central area by Union International Seabed Authority. तो पहला पॉइंट तो गलत हो गया। तो इंडिया से साइन, ये पूरा का पूरा पॉज करके देख सकते हैं कि हमने पूरा पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स ये सब डिस्कस किया था, पूरा अच्छी तरह कि यूनाइटेड स्टेट्स ने अभी तक रेटिफाई नहीं करी है लॉ ऑफ सी कन्वेंशन को, वो इन मेंबर भी नहीं है इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी का। तो इस किसी का बाप कुछ भी क्वेश्चन पूछता तो हम इजीली कर सकते थे। तो इसका जो आंसर है फोर्टी सिक्स का बी है, ठीक है। तो हमने डिस्कस किया था, हम शाबाशी लेते हैं। Among the following which one of the least water efficient, तो सीधा सीधी बात है, ये शुगर केन आपको पता है वाटर इंटेंसिव क्रॉप है ये, तो इसमें तो कुछ सोचने वाली बात नहीं थी। बेसिक ज्योग्राफी है, अगर किसी को नहीं आता तो हम जब शुरू करेंगे जनरल स्टडीज़ का आप हमारे सुन सकते हैं। उस बाद फोर्टी एट पे था कि in tropical zone the western sections of the ocean are warmer than the eastern ocean owing to the influence of trade winds. बिल्कुल ठीक बात है, जिन्होंने westerlies, north east trade winds ये सब के बारे में अच्छी तरह पढ़ा है, ज्योग्राफी ज़्यादा नहीं, ज्योग्राफी बेसिक एट्थ नाइन्थ भी अगर आराम से पढ़ी होगी तो आप इजीली कर सकते थे। सेकंड लिखा है in the temperate zone westerlies make the eastern section of Asian ocean warmer than the western ocean. इसका मतलब ही कुछ नहीं है, ये तो बेतुकी बात करिए। सिर्फ और सिर्फ आपको बेसिक ज्योग्राफी अगर आती होगी तो एन सी ई आर टी की वो बहुत था करने के लिए, कोई आपको इसके लिए कोई मास्टरी करने की जरूरत नहीं थी। फिर आता है India's preparation for the climate smart agriculture. ये मैं आपको बताता हूँ, ये जो आया था it was in news last year May, ये मई न्यूज़ में था, तो अब हमारे analysis में नहीं मिलेगा क्योंकि उसके बाद ये रिपीट नहीं हुआ है, बट ये लास्ट ईयर मई टू थाउजेंड ट्वेंटी में न्यूज़ में था। तो अगर कुछ बच्चे सोच रहे हैं कि कहाँ से आया, वहाँ से आया ये, क्योंकि कई बच्चों को होता है ना कि यार ये कहाँ से पूछ लिया, क्यों पूछ लिया, हमें बड़ा कीड़ा होता था ये वाला कि यार ये क्वेश्चन क्यों पूछा है, हमारे हर हर बात की हम वजह ढूंढते थे। पता था पेपर दे के आए हैं, हमारे easily one twenty one twenty five score कर रहे हैं, हो जाएगा क्लियर, बट हमारे अंदर एक डाउट रहता था, always we had a doubt कि ये क्वेश्चन क्यों पूछा गया, ताकि हमें हेल्प मिले मेंस में। तो इसलिए पूछा गया है क्योंकि मई टू थाउजेंड ट्वेंटी में अच्छा खासा न्यूज़ में आया था, तीन चार बार आया था ये।
फिफ्टियथ है leaf litter decomposes faster than any other biome. Leaf litter, leaf का कूड़ा अगर मैं पढ़ता और मैं नीचे सीधा पहले इतना सा पढ़ने के बाद मैं नीचे ऑप्शन देखता, मैं आगे क्वेश्चन भी ना पढ़ता, मैं सीधा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट करता। आपको जीसी लॉन्ग पढ़ने की जरूरत नहीं है इस चीज़ के लिए, बहुत ईजी, बहुत ईजी कॉन्सेप्ट में ये आपको सिक्स सेवन्थ की ज्योग्राफी की बेस्ट बुक्स में भी मिल जाएगा, नाइन टेंथ में तो मिल ही जाएगा, मतलब सिक्स सेवन्थ में भी मिल जाएगा, इतना ईजी आंसर था इसका। उसके बाद आते हैं कि with reference to the history of ancient India, Bhavabhuti, Hastimalla and Someshwara were famous. देखिए मैं बताऊं आपको, मैं अपनी बात करूं तो मैं ये क्वेश्चन ज़रूर करता, बट मैं आप लोगों के लिए मैं इसको डिफिकल्ट कैटेगरी में रखूंगा, इसको मैं भी डिफिकल्ट में काउंट कर रहा हूँ। मैं इसलिए रखता क्योंकि मैंने ना एन आई ओ एस की और ये इग्नू वगैरह की हम लोग ना आर्ट एंड कल्चर की बुक्स बहुत पढ़ते थे, मतलब बहुत क्या दो बुक्स ले रखी थी और उसको हम ज़रूर पढ़ते थे, हमें आदत थी क्योंकि कई बार क्वेश्चंस मेंस में भी पूछ लिए जाते थे, टू थाउजेंड फिफ्टीन में भी पूछा गया था मेंस में। तो ये प्ले राइट राइटर्स हैं, ये प्लेज लिखते थे, कहानियाँ लिखते थे, तो मैं इसलिए इसको सॉल्व कर लेता, बट मैं इसको आपके लिए डिफिकल्ट कैटेगरी में रख रहा हूँ कि हम इसको सॉल्व नहीं कर पाते हैं, मतलब नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट्स इसको नहीं कर पाएंगे, दस परसेंट होंगे तो पाँच परसेंट ऐसे होंगे जिनको पता होगा या बहुत पुराने स्टूडेंट्स होंगे, या पाँच परसेंट ऐसे होंगे जो तुक्के वाले होंगे, तो इसको हम रखेंगे डिफिकल्ट सिचुएशन में। फिफ्टी टू की बात आती है तो इसका आंसर जो है, देखिए अगर किसी को बेसिक्स आते हैं तो भी वो कंफ्यूज हुआ होगा, हंड्रेड परसेंट कंफ्यूज हुआ होगा, बट इसका आंसर है बी, जिसकी अच्छी तरह, जिसको हिस्ट्री अच्छी तरह जिसने पढ़ी है और पॉलिटी अच्छी तरह पढ़ी है, स्टार्टिंग चैप्टर्स और ये जब सारी रिकमेंडेशंस आई थी तो तब वो कर सकता है। बट आपको वैसे मैं बता दूं, अगर आपने हिस्ट्री और वो नहीं पढ़ा हुआ, इतनी बेसिक्स नहीं पढ़े हुए, तो आप ये क्वेश्चन ना कर पाते। उसके बाद आता है फिफ्टी थ्री का एट्थ अगस्त नाइनटीन फोर्टी टू, सोचने की जरूरत नहीं थी, quit India resolution. Fifty four आता है सॉन्ग्स फ्रॉम प्रिजन, बनाया तो ये करा तो ये मोहनदास करमचंद गांधी जी ने था, बट ये क्वेश्चन मैं छोड़ देता, नहीं पता, गलत नहीं कहूँगा, नहीं पता था होता मुझे, अगर मैं एग्जाम दे रहा होता तो मैं इसको छोड़ के आता। With reference to medieval India which of the following is the correct sequence in ascending order. N C E R T history मैंने पढ़ा हुआ है, मैं आपको क्या बताऊँ, असेंडिंग ऑर्डर में लिखना मतलब छोटे से बड़ा बड़ा बड़ा, इसका हमने सीधा सीधा कोड बना रखा था एस एस पी, सूबा सरकार परगना, मतलब सूबा सबसे बड़ा, उसके नीचे सरकार, सरकार के नीचे परगना, अब उसको उल्टा करना है आपने, ठीक ही बात है, आप समझ रहे हैं, मतलब परगना सरकार सूबा, एस एस पी बना रखा था, सूबा सबसे बड़ा सरकार उससे छोटा, उससे छोटा परगना, तो असेंडिंग ऑर्डर में लिखना छोटे से बड़ा बड़ा, तो परगना सरकार सूबा। फिफ्टी सिक्स, मैं इसको आपकी इच्छा है आप डिफिकल्ट में डालें किस में डालें, मैं इसको डिफिकल्ट नहीं मानूंगा, ईजी मानूंगा क्योंकि बेसिक्स में आपको मिल जाएगा। Who later whom the following was associated as secretary Bindu Hindu female school Bethune school, ये तो सोचने वाली बात ही नहीं है, ये तो आपको किसी में मिल जाएगा, स्पेक्टर में भी है, सब में है। फिफ्टी सिक्स का सी है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। अगर मैं ये बात करूँ शाहनवाज खान, प्रेम कुमार सहगल, गुरबख्श सिंह ढिल्लों, तो मैं सोचता हूँ इतने नाम पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं शाहनवाज खान का पढ़ते ही officers of the Indian National Army कर देता। बहुत बार इनका नाम पढ़ रखा है, I N A में नाम बहुत इसका था और मैंने मूवी भी देख रखी है, गलत नहीं कहूँगा आपको, सुभाष चंद्र बोस जी की, तो मैं ईजिली कर देता।
तो और जिन्होंने बेसिक्स पढ़ रखे हैं वो भी कर देते हैं। फिफ्टी एट्थ का अगर हम बात करें तो फिफ्टी एट्थ का आंसर है ए, कईयों ने ए कर रखा है, किसी ने कुछ कर रखा है, मैं इसको छोड़ के आता, मैं आपको गलत नहीं कहूँगा। मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा था थर्ड में, थर्ड में भी कंफ्यूज होता मैं, इसको थोड़ा सा एक बारी मैं डाउटफुल में रखता और मैं इसको सेकंड राउंड में देखता कि मैं करूँगा या नहीं करूँगा इसको, बट अभी के लिए फ़िलहाल मैं छोड़ देता इसको। फिफ्टी नाइन्थ की बात करूँ, इसका आंसर जो है ए है, बट मैं इसको डिफिकल्ट में डालूंगा। मैं इस अटैम्प्ट को, क्वेश्चन को अटैम्प्ट ही ना करता, मैं इस पर क्रॉस मारता। जब हम करा करते तो हम यही करते थे, फर्स्ट राउंड में जो अच्छी तरह आता है वो ही करेंगे और जो नहीं आता है उसको या तो क्रॉस करेंगे कि सेकंड विजिट में भी नहीं देखना, उसको देखना ही नहीं है। और एक हम मारते थे राउंड, राउंड का मतलब सेकंड राउंड में देखेंगे इसको, तो इसको तो मैं कट मारता, मैं ये चीज़ नहीं कर पाता। वैसे आप लोगों की नॉलेज के लिए बता दूँ इसका ए है। सिक्सटीएथ की बात करूँ, इसको भी मैं राउंड मारता, क्यों? क्योंकि देखिए twenty first February is declare to be the international mother language day by UNICEF. ये हमने अपने लेक्चर में भी एक दो बार बताया, बट मैं क्रेडिट नहीं लूँगा, क्या पता बच्चों ने ना सुना हो, क्योंकि जो ये मदर लैंग्वेज डे और ये सब डेज हैं वो यूनेस्को मनाता है, तो फर्स्ट तो गलत है। The demand that Bangla has to be one of the national language were raised in the Constituent Assembly of Pakistan, तो हो सकता है क्योंकि जब पाकिस्तान बांग्लादेश एक ही थे, तो मैं इसको बेनिफिट ऑफ डाउट समझ के क्वेश्चन अटेम्प्ट जरूर करता, बट मैं इस पर राउंड मारता। अब आते हैं सिक्सटी फर्स्ट पे, विद रेफरेंस टू चौंसठ Yogini temple situated near Morena, consider the following statement. इस पर भी राउंड में मारता, बट इसको मैं देखते हैं एक बारी क्या है। It is a circular temple built during the reign of dynasty. Second, it is the only circular temple. यार अब देखिए मैं इसको अटेम्प्ट जरूर करता, राउंड ना मारता, मैं अटेम्प्ट जरूर करता कि it is the only circular temple built in India. ये ऐसे ऐसे लूपहोल्स छोड़ते हैं जान के कि देखिए बच्चा कितना होशियार है, कितना स्मार्ट है, वो कुछ ऐसे गलियों से निकल सकता है क्या, जिसको गुलीटॉन कहते हैं ना, कि गलियों से निकल जाना कुछ भी थोड़ा सा देख के। तो मैंने आपको कई बार बताया कि एक्सट्रीम वर्ड्स, ऑल, ओनली, इन सबको देखा करिए। मैंडेटरी है, लीगल है, लीगली बाइंडिंग है, इन चीज़ों को ज़रूर देखा करिए क्वेश्चन के अंदर। तो it is the only circular temple, मैं तो सेकंड को तो क्रॉस मारता, सेकंड को क्रॉस मारती मेरा एलिमिनेशन टेक्निक से आंसर आ जाता सी। मैं पढ़ता भी ना, मैं सिक्सटी वन का सी राइट मार के आता, डाउटफुल में रखता, बट मैं करके ज़रूर आता इसको अटेम्प्ट। उसके बाद which of the following Asian towns is a well known for its elaborate system of water. या आप एन सी ई आर टी अगर किसी ने हिस्ट्री पढ़ी है या लूसेंट भी पढ़ी होगी उसको भी पता होगा कि इसका ढोलावीरा है। मैं पूरा क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत भी नहीं थी, मैं वाटर हार्वेस्टिंग और मैनेजमेंट सिस्टम देखते ही इसका सीधा सीधा ढोलावीरा करके आता। फिर उसके बाद in the first quarter of seventeen century, first quarter का मतलब हो गया जब जहांगीर जी थे, ठीक है ना, अकबर के लड़का जहांगीर जब था, कहाँ पे फैक्ट्री सेटअप की थी मुझे याद है, ये तो बहुत ईजिली आपके एन सी ई आर टी के इलेवंथ में पढ़ा, पढ़ा, बताया हुआ है कि सूरत के पास जगह दी थी, मतलब गुजरात में दी थी। अब गुजरात में तो मैं मैं देखिए मुझे नहीं पता, चीका कोल मैं नहीं जानता कहाँ है, त्रिचनापल्ली मुझे पता है ये साउथ में है, तो मैं इसका ब्रोच करके आता खाली, क्योंकि ब्रोच मुझे पता है, भरूच कह देते हैं इसको या कुछ भी कह सकते हैं, आज के टाइम पे शायद इसको भरूच कहते हैं, नर्मदा के पास है ये, तो मैं इसको भरूच करके आता, मैं वन टू भी ना करता, क्योंकि चैका कोल मुझे लगता है कि ये ऐसा कोई नाम जो थे साउथ में हुआ करते थे, चाहे हो नॉर्थ में, मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं ठीक हूँ, मगर मैं जो जिस हिसाब से अटैम्प्ट करता मैं इस आपके वो बता रहा हूँ, तो इसका आंसर भी ए है, बट मैं भी यही करके आता, बट इसको फिर भी हम मॉडरेट में डालेंगे, डिफिकल्ट में नहीं मॉडरेट में डालेंगे। From the decline of Guptas until the rise of Harshavardhana, अच्छा जी सेवन्थ सेंचुरी और थर्ड सेंचुरी की बात करें अगर, एट्थ कह लो या फोर्थ कह लो, सीधी सी बात है। तो which of the followings were holding power in northern India? Guptas of Magadha मुझे नहीं पता, परमार्स ऑफ मारवा, सेकंड तो गलत है, वो क्यों गलत है देखिए अब हमने सिक्सटी फोर की बात करें लेटेस्ट, किसी ने इस बच्चे ने पूछा भी था सर ये ज़रूरी है क्या इस बार मिहिर भोज आ सकता है क्या? देखिए आपको पता है मिहिर भोज की बहुत ज़्यादा लड़ाई चल रही है गुज्जर और राजपूत की, कि ये हमारा राजा ये हमारा राजा ये हमें बिलोंग करता था, तो ये थे परमार डायनेस्टी जो थी मालवा की, ठीक है। तो इसका मतलब परमार्स और मालवा तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये आप दोबारा देखना चाहें तो दोबारा देख सकते हैं, हमने देखा था ये कब आए थे, कब आए थे, आप पॉज करके देख लीजिएगा प्लीज़, इसमें हमने दे रखा है कि कब आए थे ये, ठीक है। तो इसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो सेकंड तो गलत हो गया, सेकंड गलत होते ही मेरे पास बचती ऑप्शन बी और डी, ठीक है। बी और डी में मेरे पास आता है फोर्थ ऑप्शन मोखरीज ऑफ कनौज, और अगर मैं देखूं थर्ड की भी बात देखें तो पुष्यभूतिज ऑफ थानेसर, अरे पुष्यभूतिज तो सबको भी पता है, पुष्यभूतिज ऑफ थानेसर, थानेसर मतलब करनाल था, तो ये मुझे पता है थ्री ठीक है, टू गलत है, एलिमिनेशन टेक्निक से मैं कराता इसको, it is B, ठीक है, और बी ठीक है इसका आंसर, तो मैं करके ज़रूर आता इसको अटेम्प्ट को, बट डालेंगे इसको डिफिकल्ट में आप लोग। According to Portuguese writer Nunez, the women in Vijayanagar empire were expert in which of the following areas. ये किसी का बाप भी नहीं कर सकता था, मैं आपको फ्रैंकली बता रहा हूँ, इसमें कुछ हंसने और ना हंसने वाली बात नहीं है, जो चीज़ नहीं हो सकती वो नहीं हो सकती, तो इसको हम लोग डालते डिफिकल्ट में। It is difficult no doubt, but इसका आंसर मैं बता रहा हूँ वन टू थ्री फोर है, बट ये डिफिकल्ट में आता। उस पर आते हैं सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स को भी डिफिकल्ट में डालेंगे। अब डिफिकल्ट की झड़ी लग गई है, आपको मैं बताता हूँ क्या होता है, कई बार एग्जाम में यही होता है, आपको फिर ऐसा होता है कि दस बारह क्वेश्चंस लगातार ऐसे आते हैं कि आपको आते ही नहीं होते, उस टाइम घबराया मत करिए। अब ये मत कहना या मत सोचना कि यार आपको क्या पता जब पेपर दे रहे होते तो भैया मैंने छः अटैम्प्ट दिए हैं, हमारे ग्रुप में चार लड़के और हैं उन्होंने भी दिए हैं, और हमें पता है कि क्या हालत होती है उस टाइम बैठ के और कैसे करना होता है। तो इसलिए ये मत सोचेगा कि हम बैठ के मजाक उड़ा रहे हैं, बट रेफरेंस टू मरना पड़े मैं इसको छोड़ के आता हूँ। और ये भी झड़ी लगने वाली है डिफिकल्ट क्वेश्चंस की, क्योंकि अभी हमने देख रहे थे जब analysis, ये दस बारह क्वेश्चंस लगातार आए थे डिफिकल्ट। वैसे मैं आपको बता देता हूँ इसका आंसर जो है it is C, but ये क्वेश्चन हम डिफिकल्ट में डालेंगे कि हम ये अटैम्प्ट ना करते हैं। सिक्सटी सेवन आपको आंसर बता रहा हूँ सीधा सीधा डी है इसका, टू एंड थ्री। और अगर आपने कितनी भी आर्ट एंड कल्चर की बुक्स पढ़ी हो, कुछ भी पढ़ा हो, ये आप आंसर नहीं कर सकते। वो और बात है अनटिल अनलेस कि आप कोई तुक्का ही तुक्केबाज बहुत तगड़े हो या कुछ और करके हो। सिक्सटी सेवन को हम मोस्ट डिफिकल्ट में डालेंगे कि कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता।
अब आते हैं सिक्सटी एट पे, इसको भी हम डिफ़िकल्ट में डालेंगे क्योंकि इसमें डाउट रहता है, क्योंकि इल्तुतमिश के टाइम पे चंगेज़ खान आया भी था। ये बहुत बेसिक्स हैं, मगर उस टाइम क्या होता है जब आपका प्रेशर बन चुका होता है तो आप इस टाइम ये क्वेश्चन जो अगर मैं बात करूँगा तो इसको आप अवॉइड करते हैं या राउंड में मारते कि भैया लास्ट टाइम पे देखेंगे, मगर मैं इस सीधी सी बात बताऊँगा कि इसको हम छोड़ के आते हैं। देवरिया वन था, टू था, बेसिक्स उस टाइम याद नहीं आते आपको अपने, ठीक है, तो इसको हम अवॉइड करते हैं कि सिक्सटी एट को भी डिफिकल्ट में डालते हैं। Sixty nine Saint Francis Xavier was one of the founding members, सीधा सीधा डिफिकल्ट, इसको अटैम्प्ट ही नहीं करना है, क्रॉस मारते हैं। जैसे सिक्सटी सेवन को क्रॉस मारा है, सिक्सटी एट को राउंड मारते हैं, सिक्सटी नाइन को क्रॉस मारते हैं। आपकी सिचुएशन आपकी क्या है ये तो आपको ईजिली किसी भी नेट पे मिल जाएगा क्या है इसका आंसर, वो बताने नहीं जा रहा हूँ मैं, मैं बताने जा रहा हूँ कि आपका एग्जैक्ट एग्जाम में कैसे आपको करना था इसको। तो सिक्सटी नाइन्थ को हम एग्जैक्टली इसको छोड़ देते क्योंकि ये क्वेश्चन क्रॉस मारते, राउंड भी ना मारते कि सेकंड राउंड में भी देखना नहीं है ऐसे क्वेश्चन को, क्योंकि ऐसी चीज़ों में गलती करेंगे तो हम फंस जाएंगे। फिर आते हैं सेवेंटी पे, मिताक्षरा। अगर देखिए मैं अपनी बात करूँ तो मैंने ये चीज़ पढ़ी हुई थी, ठीक है, बट इसको हम डिफिकल्ट में डालेंगे। मिताक्षरा मैंने पढ़ा हुआ है, मिताक्षरा मैंने जो साउथ इंडिया की ना एक थोड़ी सी आर्ट एंड कल्चर की कह लो और एक हिस्ट्री की बुक आती है तो थोड़ा सा वहाँ पे उनको सिविल सिस्टम पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में दे रखा है, वो मैंने पढ़ी हुई है, तो मैं ये आंसर अटेम्प्ट कर लेता इसलिए क्योंकि मेरे को मिताक्षरा और दयाभागा का मैंने पूरी डिटेल में पढ़ रखा है। मैं ये क्वेश्चन कर लेता, इसका आंसर है बी टू ओनली, बट मैं आपको वैसे ही बता रहा हूँ इसको हम डिफिकल्ट में डालेंगे क्योंकि अगर मैं हूँ तो ये ज़रूरी नहीं है कि सारे बच्चों ने पढ़ा हो, तो इसको हम डालेंगे वेरी डिफिकल्ट में। राउंड मारो क्रॉस मारो आपकी इच्छा, बट मैं देके आता वो अलग चीज़ है, बट मैं अभी बना रहा हूँ एक जनरल सिनेरियो जो सब स्टूडेंट्स करके आएंगे, बट मैं ये कर लेता easily. Which one of the following is used in preparing a natural mosquito repellent. अब देखिए ये ना बहुत बेसिक्स वाली चीज़ है, ये आपको ना तो न्यूज़पेपर में मिलेगी ना कहीं मिलेगी। देखिए कांग्रेसी ग्रास ना, आपको पता है हरियाणा पंजाब में जैसी जो जंगली घास होती है ना उसको कांग्रेसी ग्रास कहते हैं। अब ये चीज़ क्या है कि आप कितना ऑब्जर्व करते हैं अपने आसपास के लोगों को, कितनी बातें करते हैं लोगों से, कितनी नॉलेज लेते हैं। तो इसका मैं आंसर मुझे पता है सी है लेमन ग्रास, क्योंकि ना लेमन ग्रास ना ये चीज़ों में यूज़ होती है मॉस्किटो रेपेलेंट में। मतलब आपने देखा होगा कि लोग ना नींबू के छिलके ना और लेमन ग्रास अगर पड़ी हो तो लेमन ग्रास लाते हैं, नहीं तो नींबू के छिलके अंडे की ट्रे के ऊपर रख के जला देते हैं गाँव के ऊँचों में लोग। तो इसलिए मैं ये कर लेता, बट इसको भी हम डिफिकल्ट में रखेंगे कि जनरल स्टूडेंट्स को नहीं पता होगा। सेवेंटी टू की बात करूं तो ये बी है इसका आंसर। अब आप सोचेंगे कि इसका answer two and three cyanobacteria diatoms कैसे निकलेगा। टेंथ क्लास की ज्योग्राफी है, फिजिकल ज्योग्राफी है, कौन सी बहुत मोटी सी बुक है, ओल्ड एन सी ई आर टी की बात कर रहा हूँ क्योंकि हमने वही ले रखी थी और मैंने जब ली थी तो मैं टू थाउजेंड एट में ली थी, अब मुझे याद भी नहीं है क्योंकि वो कौन सी क्लास की है ना, वो ऊपर वाला पेज भी फट चुका है उसका, तो मुझे ये याद नहीं है कि कौन से साल की कौन से क्लास की है, बट इतना याद है टेंथ की थी, पता नहीं नाइन्थ या इलेवंथ की थी। फिजिकल ज्योग्राफी बहुत मोटी सी बुक है, उसका लास्ट चैप्टर है, उसमें साफ दे रखा है कौन कौन से इसमें ऑर्गेनिजम्स आना चाहिए, फूड चेन क्या है, तो इसमें टू एंड थ्री इसका आंसर है। अब आपने कितना बेसिक्स पढ़ रखे हैं वो आपके ऊपर है।
उस बाद है सेवेंटी थ्री कि अपने आप को बचाने के लिए कौन से लोग अपने को रोल अप कर लेते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। तो भैया देखिए इसका आंसर डी है, बट इसको डिफिकल्ट में डालिए, किसी को नहीं पता होगा, कोई कितना ही कहे मुझे पता था या पता नहीं था। देखिए बाई चांस किसी ने तुक्के से पढ़ लिया हो या उसको पता चल गया हो तो बात अलग है, कोई एनिमल लवर हो, नहीं तो किसी को नहीं पता होगा ये। फिर आते हैं सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर को हम डालेंगे ए में। अब बताता हूँ क्यों, मैं कैसे करता ये question. New York declaration of forest मैंने नहीं पढ़ा है, बट ये लास्ट ईयर पेपर में था। अगर मैंने अटैम्प्ट दिया ना होता तो मैं लास्ट ईयर का analysis पढ़ा होता तो मैं आराम से दे देता। अब मैं बताता हूँ अगर किसी ने नहीं पढ़ा हो वो कैसे देगा। कि it was first endorsed at U N climate summit in two thousand fourteen. मुझे पता है क्योंकि मैंने ये अटैम्प्ट भी दिया था, दो हज़ार चौदह का भी दिया था, दो हज़ार पंद्रह का भी दिया था। Second, it endorses a global timeline to end the loss of forest. It is legally binding international declaration. अब ऐसे क्वेश्चन में इतना लंबा है और सबसे बड़ी बात लीगली बाइंडिंग दे दिया, इतनी स्ट्रॉन्ग टर्म, तो मैं एलिमिनेशन टेक्निक से थ्री को गलत करता। अब आते हैं बस one two and four, two and five. One मुझे पता है ठीक है, जिनको नहीं पता चलो उसके लिए फाइव फिफ्थ ऑप्शन पढ़ लेते हैं। India was one of the signatories at its inception. अब आप मुझे नहीं पता ये आप कैसे करेंगे, इसको हम डिफिकल्ट में डाल देते हैं, बट एलिमिनेशन टेक्निक से अगर हम देखा जाए तो इसका आंसर इजीली निकल सकता है वन टू एंड फोर। अगर मैं होता तो मैं कराता। जनरली स्टूडेंट्स जो हैं उनको पता होगा, जिन्होंने इस बार अटैम्प्ट दिया उन्होंने लास्ट ईयर के न्यूज़ पेपर तो पढ़े होंगे। अब नहीं पढ़ रखे तो वो आपकी गलती है। अगर आप यूपीएससी में आए और मेहनत भी नहीं कर रहे हैं तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। मगर ये न्यूज़ में था, मई या जून के टाइम पे था, और रेफरेंस दे रखी थी इसकी, पूरा डिटेल में था, रेफरेंस दे रखी थी एडिटोरियल में, तो अगर किसी ने पढ़ा होगा तो वो कर सकता था। सेवेंटी फिफ्थ आता मैग्नेटाइट पार्टिकल सस्पेक्टेड टू ये वो। तो देखिए ऐसे टाइप के क्वेश्चंस मैं ज़रूर करके आता हूँ और मैं ऑल ऑफ देम करके आता हूँ, क्योंकि मुझे पता है ब्रेक्स जो हैं, इंजन्स जो हैं, माइक्रोवेव स्टोव्स जो हैं, मेरे को कन्फ्यूजन होती, मतलब मैं वन टू फोर फाइव तो समझता हूँ ठीक होना चाहिए, बट मुझे थर्ड नहीं पता कि माइक्रोवेव स्टोव्स जो हैं उनमें से भी निकलता है क्या। बट मैं वन टू फोर फाइव तो मैं समझता कि पक्का ठीक है, बट इसमें जब ऐसी ऑप्शन है तो मैं थ्री भी करके आता हूँ, ऑल ऑफ देम करके आता हूँ, ठीक है। और ये ऐसी ऐसे जो क्वेश्चंस आते हैं ना वो ज़्यादातर ऑल ऑफ देम ही होते हैं। कभी भी देख लीजिएगा, मतलब अगर आपका रिस्क भी लेना होगा ना आपको थ्री is to one he risk निकलेगा, तो आपके तीन ठीक होंगे एक गलत होगा, तो आप फिर भी प्लस पॉइंट में रहेंगे। अब आते हैं which on the following is a filter feeder. ये सेवेंटी सिक्स का सी है ऑयस्टर, ये वही जो आपको बताई थी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ ज्योग्राफी में उसमें है ये, और ऑयस्टर है ये बेसिकली अपनी स्किन को फिल्टर की तरह यूज़ करता है खाना खुना के लिए। सेवेंटी सेवन इसको भी हम मगर डिफिकल्ट में डालेंगे, बच्चों को नहीं पता होगा। In case of one of which of the following biogeological geochemical cycle the weathering of rocks is the main source of release of nutrients to enter the cycle. देखिए मैं इसको डालूंगा डिफिकल्ट में, कितना ही आपने ज्योग्राफी पढ़ी हो, आप इसमें नाइट्रोजन साइकिल और फॉस्फोरस साइकिल या कार्बन साइकिल में कंफ्यूज हो सकते हैं, तो इसको मैं अवॉइड करता क्वेश्चन को, ऐसे क्वेश्चन को मैं अवॉइड ज़रूर करता जिसमें मुझे तीन में कंफ्यूजन होती। बाकी राउंड डालता, आगे देखते क्या है। Which of the following are detritivores. देखिए आपने खाली आंसर देखना है तो आप जाके गूगल पे देख लीजिएगा डेट्रिटिवोर्स क्या होता है। मुझे तो यही नहीं पता डेट्रिटिवोर्स क्या होता है, पता है मतलब मैं अगर उस टाइम एग्जाम दे रखा होता और सेवेंटी एट्थ क्वेश्चन पे आ चुकी, मेरी हालत ये होती कि मैं इस क्वेश्चन को छोड़ देता, क्योंकि मेरे पास इतनी हिम्मत ना होती कि मैं पांचों को देखता और फिर सोचता क्या होता है इसका आंसर। तो I would have simply left it. उसके बाद आते हैं seventy ninth, carbon common carbon metric. Carbon carbon metric जो है हमने ये डिस्कस किया था, कॉमन कार्बन मैट्रिक जो है ये हमने डिस्कस किया था। इसका आंसर जो है ए है, assessing the carbon footprint of building operations around the world. अब आप पूछेंगे, मैंने देखिए मैं आपको बताता हूँ मैं डेट क्यों नहीं दे पाया, क्योंकि मुझे इतना याद था कि कॉमन कार्बन मैट्रिक हमने डिस्कस किया था, बट हमने कहा था it is a carbon footprint. हमने डिस्कस ये नहीं किया था कि वो बिल्डिंग ऑपरेशंस का है या फॉसिल फ्यूल्स का है या किसी का है। तो हमने कार्बन फुटप्रिंट है ये ज़रूर हमने एक अपने वन ऑफ the lectures में डिस्कस किया था। तो हम शाबाशी थोड़ी सी दे सकते हैं, बट उस शाबाशी का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि कार्बन फुटप्रिंट किस चीज़ का है वो नहीं पता। तो बट ये न्यूज़ में जो था ये ये था दो साल पहले न्यूज़ में, इस साल क्यों इन्होंने पूछ लिया भगवान जाने यूपीएससी के बारे में, बट ये क्वेश्चन था। उसके बाद आते हैं एट्टियथ पे, मैं ये क्वेश्चन छोड़ देता, आप लोगों के लिए बताता हूँ डी एस का answer one two and three, तो मैं मगर ये क्वेश्चन छोड़ देता, मुझे नहीं समझ आया ये क्वेश्चन, ठीक है, तो मैं इसको छोड़ देता और क्रॉस मारता, राउंड भी ना मारता। The money multiplier in an economy increases which one of the following. Eighty one का ये बेसिक इकोनॉमी है कि मनी मल्टीप्लाई, मनी मल्टीप्लाई कैसे होगी जब लोगों की आदत बढ़ेगी बैंकिंग हैबिट की, लोग आएंगे पैसा जमा कराएंगे बैंकों में, उतना ही बैंक के पास पैसा होगा, उतना ही लोगों के पास वो लेंड करने के लिए होगा, उतनी ही ज़्यादा सेविंग्स जब लोगों की जाएंगी उतनी ही ज़्यादा लेंडिंग होगी, मनी मल्टीप्लाई होगी। ये बहुत बेसिक सा कॉन्सेप्ट था। It is very easy question for me and for any general student जिसको थोड़ा सा पता है, जो थोड़ा सा अवेयर है। उसके बाद आता है with reference to Indian economy demand pull inflation क्या है। ये तो भैया हमने डिस्कस ही किया था बहुत ईजिली, जनवरी में डिस्कस किया था, शायद बारह जनवरी को, पता नहीं कब किया था। कॉजेज ऑफ इन्फ्लेशन हमने बताया था डिमांड पुल फैक्टर्स और कॉस्ट पुश फैक्टर्स। तो इन्होंने डिमांड पुल पूछा तो डिमांड पुल में आता है rise in population, black money, rise in income, excessive government expenditure. ठीक है, अब इसमें ऑप्शन देखते हैं, एक्सपेंशनरी पॉलिसीज, इसका मतलब ठीक है, फिस्कल स्टिमुलस, अब देखते हैं आगे, इन्फ्लेशन इन्फ्लेशन इंडेक्सिंग वेजेस, तो ये इसका कोई तुक नहीं बनता है इन्फ्लेशन इंडेक्सिंग वेजेस का। उसके बाद आता है हायर परचेजिंग पावर और rising interest rates. Rising interest rate से हमने अभी मैंने आपको दिखाया था, ये देखिए आपको दिखाता हूँ दोबारा अगर आपको नहीं याद रहा तो, एटी सेकेंड का ये डिमांड पुल फैक्टर्स है, ये कॉस्ट पुश है। कॉस्ट पुश में है राइज इन इनडायरेक्ट टैक्सेस, इसका मतलब ये है कि हमारा जो है एक्सपेंशन अगर आपको नहीं दिखा तो मैं एक बार थोड़ी स्क्रीन बड़ी कर दूँ क्या आपको अगर चाहिए तो? चलो स्क्रीन बड़ी कर देते हैं। ये डिमांड पुल फैक्टर्स लिखा हुआ है, ये कॉस्ट पुश फैक्टर्स लिखा हुआ है। राइज इन टैक्सेस का हमने कॉस्ट पुश में लिखा हुआ है, डिमांड पुल में नहीं लिखा हुआ, ठीक है। तो डिमांड पुल में ये आएगा राइजिंग इंटरेस्ट रेट खत्म हो जाएगा, फिफ्थ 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 खत्म हो गया तो ए बचा अपने पास। एक्सपेंशनरी पॉलिसी हमने देखा था अभी, जब गवर्नमेंट खर्चा करे और फिस्कल स्टिमुलस दे और हाई परचेजिंग पावर, तो इससे आपका हमारा ये डिस्कस कर रखा है हमने, शाबाशी देता हूँ अपने आप को। फिर आता है एटी थ्री, एटी थ्री का आंसर है बी। ये बहुत डिफिकल्ट है, आप ना कर पाते, बट अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने शेयर्स में बहुत इन्वेस्ट किया है तो मेरे को थोड़ा सा नॉलेज रहती है। तो सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड जो है ये बेसिकली बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज लेके आया था, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसका कोई मतलब नहीं था इसका, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज लेके आया था, तो मैं कर पाता, बट मैं आपको अभी भी इसको डिफिकल्ट कैटेगरी में रखूँगा एज अ जनरल स्टूडेंट कि नहीं पता होगा उसको। फिर आते हैं eighty fourth with reference to water credit, इसमें अपने आप को शाबाशी देंगे हम। ये देखिए हमने करा था वाटर क्रेडिट का, आ, ये देखिए कर रखा है वाटर क्रेडिट, वाटर क्रेडिट हमने डिस्कस किया था, ये पेज फोर पे था I think, नहीं पेज एट पे था सॉरी। वाटर क्रेडिट एक पावरफुल सोल्यूशन है first to put micro finance tool to work in the water and sanitation sector by water organisation. Water credit क्या हेल्प करता है, बेसिकली स्मॉल लोन्स देता है जो जिनको नीड है फॉर अफोर्डेबल फाइनेंसिंग उनको देता है, एक्सपोर्ट रिसोर्सेज देता है to make household water and toilet solutions a reality. अब देखते हैं इसमें क्या था, it puts micro finance tool to work in the water and sanitation sector, बिल्कुल ठीक बात है। It is a global initiative launched under the aegis of World Health Organization the World Bank. देखिए ये जान के ऐसी टर्म्स देते हैं, जब हमने अपने नोट्स में नहीं लिखा इसका मतलब ऐसा कुछ हुआ नहीं होगा ना, अगर हुआ होता तो हमने नोट्स में लिखा होता, कंफ्यूज करने के लिए ऐसा देते हैं, तो अगर नहीं हुआ तो ऐसा नहीं लिखा हमने, तो इसका मतलब टू गलत है। टू गलत होते ही आपके पास आंसर आ जाता है एटी फोर का सी। सी भी देख लेते हैं एक बारी, it aims to enable the poor people to meet their water needs, ये हमने डिस्कस किया ही था, ठीक है। तो एटी फोर का आ जाता है, एटी फोर का answer C, one and three, discuss किया हुआ है, शाबाशी दे देना हमें। एटी फाइव का जो है आ, ये भी हमने डिस्कस कर रखा है जी। सेंट्रल बैंक को लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट कहते हैं, क्यों? ट्रेड और इंडस्ट्री को देता है ऐसा कुछ नहीं है, बैंक्स को देता है वो हैविंग अ टेम्प्रेरी क्राइसिस। देखिए अब आप सोचेंगे कि हम आपको इसका दिखाएं अपनी कि हमने कब बताया था, इसलिए नहीं बताना क्योंकि ये इतना बेसिक चीज़ है इकोनॉमिक्स की कि आपने बुक्स में ही पढ़ी होंगी। हमारे एनालिसिस में एक बार नहीं तीन चार बार हमने बताया हुआ है कि इसको लास्ट रिजॉर्ट इसलिए कहा जाता है कि सिर्फ वो बैंक्स को पेमेंट देता है जब वो टेम्प्रेरी क्राइसिस में होते हैं, ठीक है। उसमें इसका लास्ट रिजॉर्ट का मतलब गवर्नमेंट को देना नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट के पास लास्ट रिजॉर्ट कभी भी आर बी आई नहीं होता, उसके पास बहुत सारे रिजॉर्ट्स हैं, ठीक है। तो एटी फाइव का बी होगा। Eighty six R two code of practice is constituted tool available for promoting the adoption of, इसमें अपने को शाबाशी देते हैं क्योंकि हमने डिस्कस किया था, ये देखिए पेज एट पे, R two stands for responsible recycling and is a standard specifically created for the electronics recycling industry. उसके बाद हमने कहा था कि extended producer responsibility E waste rules अगर आपने पढ़ना है तो फिफ्थ जुलाई के एनालिसिस को पढ़िए। इसका मतलब हमने ये जुलाई के बाद किसी ना किसी डेट में डिस्कस किया है, जब हमने दे रखा है कि फिफ्थ जुलाई एनालिसिस में आप इसकी डिटेल भी पढ़ सकते हैं। That means हमने ये डिस्कस किया था। ये सीधा सीधा इसका आंसर जो आता है वो आता है ए डिस्कस्ड, शाबाशी हमारे को। वो आता है eighty seven, why is there concern about copper smelting plants. देखिए ये इसका आंसर है वन टू एंड थ्री। अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं इसको डिफिकल्ट में रख रहा हूँ फॉर जनरल स्टूडेंट्स कि हम इसको छोड़ते, बट मैं इसको डी करके आता क्योंकि मेरी देखिए दो हज़ार नौ में अटैम्प्ट दिया, दस में दिया, बारह में दिया, उससे पहले भी सारे पेपर के analysis देखे, तो हमें थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि यार ये क्वेश्चन में ना डी वन टू थ्री निकलेगा, एक गेस हो जाता है हमारा। मतलब अगर आठ क्वेश्चन ऐसे आए हैं तो हम छः ठीक करेंगे, दो गलत करेंगे, हमें पता होता है कि ओवरऑल हमारा प्लस में रहेगा पॉइंट। बट आप लोगों के लिए मैं ये करूँगा कि आप लोगों के लिए मैं इसको उसमें डालता हूँ कि भैया कि हम इसको स्ट्रॉन्ग में डालते हैं कि डिफिकल्ट है। With reference to furnace oil consider the following statements. अब देखिए मैं इसको आप लोगों के लिए डिफिकल्ट में डाल रहा हूँ, बट मैं ये ज़रूर करता क्योंकि देखिए मैं एक फैक्ट्री ऑपरेट करता हूँ तो मुझे फर्नेस ऑयल का पता है, इसका थोड़ा मुझे डिटेल में पता है। फर्नेस ऑयल बेसिकली अगर आप जानना चाहेंगे वैसे क्यों आया, ऐसे ही ये आउट ऑफ the box नहीं पूछा है, ये लास्ट ईयर मार्च या अप्रैल के टाइम पे न्यूज़ में था, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था क्योंकि इसके ऊपर बैनिंग वगैरह कुछ लग रही थी और इसके कंसर्न बहुत आ रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने भी इसके बारे में काफ़ी कुछ बोला था, ठीक है। तो मैं इसको करके आता, ज़रूर करके आता, डी इसका आंसर है। एटी नाइन का जो है आ, बात करूँ what is blue carbon. देखिए अगर आप मैं सारी बात देखता ना तो मैं इजीली कर देता कार्बन कैप्चर बाय ओशियंस, तभी इसको ब्लू कहा जा रहा है क्योंकि फॉरेस्ट कर रहा होता तो ग्रीन कहते हैं, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस कर रहा है या कार्बन प्रेजेंट इन एटमॉस्फेयर, तो मैं इसको basically carbon capture by oceans करता। और वैसे मैं इसको डिफिकल्ट में रख रहा हूँ फॉर जनरल स्टूडेंट्स। नाइन्टी की बात करते हैं इन नेचर। देखिए मेरे को अब इसका आंसर कोई लोग कुछ कहते हैं, कोई कुछ कहेगा, बट मैं इसको अगर करके आता तो मॉसेज एंड लेचन्स करके आते हैं, बेसिक ज्योग्राफी में दे रखा है, इलेवंथ में भी दे रखा है, ट्वेल्थ में भी दे रखा है। कभी आप पढ़ेंगे कि ये तो यार बर्फ़ तक में हो जाते हैं मॉसेस लेचन्स, तो तो इसका ईजी आंसर है नाइन्टी का सी। उसके बाद आते हैं नाइन्टी वन पे, the governor of Reserve Bank of India. देखिए मैं आपको बताऊं, ये आप ये हमने ना क्या है कि आपको मैंने नोट नहीं लिखा था, बट जब भी आर बी आई गवर्नर की बात होती थी हमने कई बार बोला, अगर किसी ने हमारे लेक्चर्स अच्छी तरह सुने होंगे ना, होते ही कितने यार आठ दस मिनट के सारे होते हैं, उसमें हमने कई बार बताया कि जो गवर्नर है आर बी आई का, he draws his power from the R B I act, ये हमने कई बार बताया है, ठीक है। सेकेंड पॉइंट जो है, certain provisions in the constitution give the central government the right to issue directions to the R B I in public interest. बिल्कुल ठीक बात है, कई बार हमने देखा है गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शंस देती है आर बी आई को कि भैया आप रेट थोड़ा नीचे कर लीजिए, रेट थोड़ा ऊपर कर लीजिए, मैंडेटरी नहीं लिखा इसमें, उनका अधिकार है इंस्ट्रक्शंस इशू करने का, मैंडेटरी वाली बात नहीं लिखी है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो गवर्नर है वो तो appointed by the central government. ये हमने दो तीन नहीं चार पांच लेक्चर्स में हमने बताया हुआ है। अब इसकी हमने डिटेल नहीं निकाली क्योंकि आर बी आई के ऊपर इतने लेक्चर्स थे कि अगर हम उन सारे लेक्चर्स को खोलने लगते हैं ना तो वो हमें बड़ा मुश्किल हो जाता, बहुत लंबा और टाइम लग जाता, तो इसलिए हम वो लेक्चर नहीं लेके आए हैं। अब आते हैं नाइन्टी टू पे, With reference to casual workers employed in India, consider the following statements. All casual workers are entitled for employees provident fund coverage. देखिए मैं इसमें कंफ्यूज होता क्योंकि मैं इसमें जब ये देखता हूँ ना all are entitled for E P F, तो मैं नहीं समझता कोई ऐसा होता होगा, क्योंकि कैजुअल वर्कर्स वैसे ही इनफॉर्मल सेक्टर हो गया, वो लोग तो वैसे ही मेंटेन नहीं रखते अपना रजिस्टर, वो कैसे करते हैं। बट इसमें मैं कंफ्यूज होता क्योंकि वर्कर्स के ऊपर जब भी क्वेश्चन आते हैं बहुत डिफिकल्ट होते हैं उनके ऑप्शंस। और जैसे इसमें लिखा है कि एस्टैब्लिशमेंट इंडस्ट्री को pay wages only through its bank account, मैं ये भी समझता हूँ गलत होना चाहिए, बट मेरे पास ऑप्शन नहीं आ रही है कि जिसमें मैं चूज़ कर पाऊँ, तो उसको मैं छोड़ के आता डिफिकल्ट में रखता हूँ। उसके बाद नाइन्टी थ्री का, which among the following steps is most likely to be taken at the time of economic recession. ये भी हमने देखिए डिस्कस किया था बहुत। देखिए consumer spending has also been extremely sluggish and shows no signs of picking up. The last component of domestic demand is government spending. ठीक है, ये हमने डिस्कस किया था कि the last quest, तो ये देख लीजिए, इसका मतलब ये है कि increase in tax, cut in tax, हमने increase increase in and expenditure public projects, तो हमने ये डिस्कस करा था। तो शाबाशी हमको नाइन्टी थ्री का बी आंसर बहुत ईजिली निकलता है इसका। नाइन्टी फोर का था other things remain unchanged, market demand for a good might increase if. ठीक है, इसका मतलब सोचने वाली बात नहीं, अगर मैं बच्चे को भी कहूँगा वो भी कर देगा कि प्राइस ऑफ it's substitute, मतलब अगर चाय के दाम, चाय की डिमांड बढ़ जाएगी, ठीक है, क्योंकि अगर कॉफ़ी के दाम बढ़ जाते हैं तो हाँ ऑब्वियसली चाय की डिमांड बढ़ जाएगी, वो लोग कहेंगे यार कॉफ़ी छोड़ चाय पी ले, सस्ती है। ठीक है, price of its complement increases, अब चाय पत्ती के साथ अगर कोई आदमी फ़ैन खा रहा है चाय के साथ और फ़ैन के प्राइस बढ़ जाएंगे तो उससे चाय की डिमांड बढ़ेगी, आप खुद सोचिए, नहीं ना। थर्ड है the good is an inferior good and income of the consumers increases. ये बहुत बेसिक इकोनॉमिक्स का है, जब हमने पढ़ी होगी जो इकोनॉमिक्स तो उसमें आया होगा इंफीरियर गुड जो होते हैं उसकी अगर इनकम कम कंज्यूमर की बढ़ती है तो उसकी डिमांड कम होती है। और दूसरा है, चौथा है it's price falls, obviously अगर प्राइस कम हो तो आदमी की डिमांड बढ़ी जाएगी, तो नाइन्टी फोर का ए। फिर आता है नाइन्टी फाइव पे, with reference to urban cooperative banks in India consider the following statements. मैं आपको सही बताऊं ये डिफिकल्ट है, इसको मैं छोड़ के आता, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें निकल सकती हैं, आंसर आप कहीं भी देख सकते हैं, बट इसको हम छोड़ के आते हैं, एक जनरल स्टूडेंट इसको छोड़ के आता है जिसने अच्छी तरह पढ़ाई कर रखी है। फिर आता है ninety six, Indian government bond yields are influenced by which of the following actions of the U S Federal Reserve. बिल्कुल ठीक बात है, हम देख ही रहे हैं यू एस कभी कोई भी स्टेप लेता है तो यहाँ के मार्केट तक हिल जाती है, तो बॉन्ड क्यों नहीं हिलेंगे, यील्ड भी उसकी हिलेगी। Action of Reserve Bank of India, बिल्कुल ठीक बात है। Inflation and short term interest rates, हम हमेशा कई लेक्चर्स में हमने बताया कि इन्फ्लेशन जो है और इंटरेस्ट रेट्स जो हैं फ्लक्चुएट करते हैं यील्ड्स को गवर्नमेंट के बॉन्ड की, तो वन टू एंड थ्री होगा इसका, ईजी क्वेश्चन में डालेंगे इसको। नाइन्टी सेवन आता है, consider the following: foreign currency convertible bonds, foreign institution investments, G D Rs, non-resident external deposit, which of the following can be included in F D I? देखिए मैं अपनी समझ से बता रहा हूँ, मैं फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड्स मतलब मैं देखता हूँ फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल जो मतलब बॉन्ड्स कन्वर्टेबल भी हो सकेंगे शेयर्स में, फॉरेन करेंसी डिनोमिनेटेड होंगे, तो बिल्कुल बिल्कुल ये एफ डी आई है, मैं इसको मानूंगा। सेकंड है F I I with certain conditions, F I I F D I में नहीं आ सकती, जो मैं अपनी समझ से बता रहा हूँ, मैं सेकंड को नहीं इंक्लूड करूँगा। तो एलिमिनेशन टेक्निक से थ्री ओनली और वन एंड फोर बचता है मेरे पास, तो मैं सीधा सीधा नाइन्टी सेवन तक आते आते वैसे टाइम बहुत निकल चुका होता है, मैं इसका डी करके आऊँगा। फिर आएगा ninety eight, the effect of devaluation of currency, बहुत बेसिक सा है, इसका वन ओनली होगा, क्योंकि अगर आपकी रुपी की डिवैल्यू हो गया, मतलब एक रुप मतलब एक डॉलर पहले सत्तर रुपये का था और अब पचा आपकी करेंसी डिवैल्यू हो गई और आज एक डॉलर पचहत्तर रुपये का हो गया, तो ऑब्वियसली आपकी एक्सपोर्ट बढ़ जाएगी, क्योंकि आपके पास तो पचहत्तर रुपये आ रहे हैं तो आप उसको रेट ठीक दे सकते हैं। जहाँ पहले आप एक रेट, आप सपोज करिए आप रेट दे रहे थे दो डॉलर, अब आप उसको one point eight, one point seven कहीं भी दे सकते हैं, आपकी कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ेगी। Increases the foreign value of domestic currency, इसका क्या तुक बनता है। इंप्रूव्स the trade balance, इसका क्या तुक बनता है। तो obviously one two two and three तो गलत ही है, वन ओनली। थ्री का हो सकता था कि ये ट्रेड बैलेंस को इंप्रूव कर सकता है क्योंकि एक्सपोर्ट्स बढ़ेगी, but one and three option नहीं थी तो इसको छोड़ते हैं। नाइन्टी नाइन्थ आता है question, which of the following effects of creation of black money in India has been the main cause of worry. देखिए ब्लैक मनी से लोगों गवर्नमेंट की क्या चिंता हो सकती है, आप खुद दिमाग लगा के सोचिएगा कि भैया हमारे को रेवेन्यू लॉस हो रहा है क्योंकि टैक्स इवेशन हो रही है। काले पैसे का सबसे बड़ा नुकसान क्या है कि काला पैसे का ऊपर टैक्स नहीं लगता, लगा ही नहीं सकती गवर्नमेंट, पता ही नहीं होता उनको काला पैसा कहाँ है। तो सबसे बड़ी दिक्कत यही है, तभी काला मनी ढूंढते हैं हम लोग। तो सीधा सीधा इसका डी है। Which of the following factors is most inflationary, ये तो बेसिक इकोनॉमिक्स में सब पढ़ते हैं कि सबसे ज़्यादा इन्फ्लेशनरी तब होता है जब न्यू मनी प्रिंट होती है। तो creation of new money to finance a budget deficit, ये इसका सीधा सीधा आंसर है। इसमें ज़्यादा मतलब घुसने की ज़रूरत ही नहीं थी, अगर आप अच्छी तरह करा होगा तो आप कर सकते हैं। अगर हम पूरी डिटेल में बात करें तो अट्ठावन क्वेश्चंस के करीब जो थे वो ईजी टू मॉडरेट थे, जो आप मतलब चाहे आप सेकंड राउंड चाहे फर्स्ट राउंड में कर सकते हैं। बयालीस तो सीधा सीधा इसमें छोड़ने वाले क्वेश्चंस थे, मतलब जनरल स्टूडेंट्स की बात करूँ, मैं अपनी बात करूँ तो मेरे निकल रहे थे सिक्सटी फोर जो मैं करके आता, और बाकी थर्टी सिक्स के करीब मैं छोड़ के आता। और अपने स्कोर की बात करूँ तो जो, क्योंकि मैंने पेपर आते ही मैंने खुद किया है, मैंने कोई पहले आंसर नहीं देखे, मैंने खुद किया, तो मेरे जो स्कोर बन रहा था वो बन रहा था वन हंड्रेड ट्वेल्व। और अगर मैं वैसे जनरल उसकी बात करूँ जो नो, क्योंकि मैं हमारे को एक्सपीरियंस भी हो गया, मैं आप लोगों की गलती नहीं कहूँगा, हमें एक्सपीरियंस भी हो गया। एक जनरल स्टूडेंट के तौर मैं बताऊँगा तो एक आदमी का नाइन्टी एट हंड्रेड स्कोर अगर आ रहा है तो he is very much safe, very much safe, ठीक है। और बहुत टाइम से analysis करते आ रहे हैं। अब थोड़ा सा अपनी बड़ाई इतनी करी है हमने, थोड़ा सा बता दें हम कौन हैं। Think different, देखिए हम एक्स एक्सपीरियंस की टीम है, पंद्रह बीस साल के एक्सपेरिमेंट है। कुछ हमारे में ऐसे भी हैं जिन्होंने दो हज़ार चार पाँच से फर्स्ट अटैम्प्ट दिया था। मैं हूँ जिन्होंने मैंने दो हज़ार नौ में फर्स्ट अटैम्प्ट दिया था।
और जब हमने फर्स्ट अटैम्प्ट दिया था तब उस टाइम हमने दस साल का analysis किया था, तो हम कह देते हैं भैया ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव ईयर्स का एक्सपीरियंस है हमें। और बहुत टाइम हम इस एग्ज़ाम्स को थ्रू आउट किया है हमने बहुत बार। लेटेस्ट हम सब, मतलब मेरा at least latest two thousand nineteen में था, हम में से किसी का टू थाउजेंड एटीन में था, किसी का टू थाउजेंड सेवनटीन में था। हर बार हमने प्रीलिम्स भी पास किया है, बहुत ईजिली स्कोर करते आए हैं हम लोग। सबसे बड़ी बात भगवान की दया हमेशा पर ये रही है कि हमें प्रीलिम्स सॉल्व करने के बाद कभी ये नहीं डाउट रहा कि यार होगा नहीं होगा, कि हम रिजल्ट की वेट करें कि एक बार रिजल्ट आ जाए उसके बाद हम देखते हैं कि भैया क्या सिचुएशन है हमारी, कि हम कर पाएंगे क्लियर या नहीं कर पाएंगे। हमेशा हम जब पेपर दे के निकलते तो हमें पता होता था कि हम क्लियर कर गए हैं, हमें सीधा उसी दिन से मेंस की तैयारी करने बैठना है या एक दिन का ब्रेक लेके बैठना है। और हमारा चारों का ग्रुप, और उसके बाद हम मेंस भी देते थे तो हमें पता होता था कि मेंस में हमारा जनरल स्टडीज़ निकल जाएगा। सबसे बड़ी गलती हम ये थी कि हम फुवर्ड थे तो हमें जनरल स्टडीज़ पढ़ने का बड़ा शौक था। हम चारों बैठे बैठे जनरल स्टडीज़ इतना पढ़ते थे और इन्जॉय करते थे कि हम अपना सब्जेक्ट पढ़ते ही नहीं थे। सब्जेक्ट लिटरली हमारा वो कॉलेज वाला हाल था कि जिस दिन एग्जाम है उसके दस दिन या पंद्रह दिन पहले पढ़ना शुरू करते थे। गलती हुई है हमसे, मानते हैं, तो इसलिए हम जनरल स्टडीज़ में अच्छे थे, तो इसलिए जनरल स्टडीज़ लेके आए हैं आप लोगों के लिए। और one of the top scorers रहे हैं, मतलब मेरे टीना डाबी से अच्छा स्कोर था जब मैंने मेंस दिया था टू थाउजेंड फिफ्टीन में। उससे पहले जब मैंने टू थाउजेंड इलेवन में मेंस दिया था उस टाइम भी बड़ा अच्छा स्कोर था। टू थाउजेंड टेन में मेरा अच्छा स्कोर था। टू थाउजेंड नाइन में मेरा इतना अच्छा स्कोर नहीं था, but two thousand ten eleven fifteen में मेरा बड़ा अच्छा स्कोर था। तो अगर मैं उसकी बात करूँ अपने जनरल स्टडीज के स्कोर की और सबकी, मतलब मेरे हमारी टीम में जो दो जने हैं वो मतलब टॉप इंस्टीट्यूट में नाम नहीं लूँगा, उसकी फैकल्टी भी रह चुके हैं, उनका कंटेंट क्रिएट करके देते थे। तो हमने अपना अपने एक्सपीरियंस के साथ यू पी एस सी क्या चाहती है हम स्टूडेंट से सब पता है हमें, जनरल स्टडीज पेपर में कैसे पूछा जाएगा, उसी हिसाब के लिए हमने अपना यूट्यूब चैनल खोला है थिंक टैंक, वो थिंक टैंक करूँ THINK DIFFERENT. और जनवरी two thousand twenty one, second January two thousand twenty one से हमने analysis शुरू किया है करना। सुबह सात साढ़े सात आठ बजे तक हम आ जाते हैं। बात हम लोग कर लेते हैं analysis सात साढ़े सात तक। अपलोड की बात होती है, दिक्कत आती है तो कई बार नौ बजे जाते हैं, वैसे सात साढ़े सात तक हमारा मैक्सिमम आ जाता है। और सिर्फ स्टूडेंट्स को हेल्प करने के लिए कि कैसा क्वेश्चन, सबसे बड़ी बात यह है कि हम सिर्फ analysis नहीं करते, हम बनाते हैं नोट्स कि जैसे हम खुद एग्जाम देने जा रहे हों और हम एग्जाम पेपर पढ़ने के बाद analysis करके उसका जो नोट्स बनाएंगे, हम वो नोट्स क्रिएट करके दे रहे हैं आप लोगों को। हम सिर्फ analysis नहीं बता रहे। जैसे आपने देखा होगा analysis बहुत लोगों के आते हैं, एक एक घंटा डेढ़ डेढ़ घंटा analysis चलते हैं। अरे यार तुम्हारा डेढ़ घंटा सुनेंगे तो हम क्या पढ़ेंगे अपना? सिर्फ और सिर्फ हम पढ़ते हैं डेढ़ घंटा, और उसके बाद अगर आप डेढ़ घंटे की चीज़ पंद्रह मिनट में नहीं बता सकते, इसका मतलब आप होशियार आदमी नहीं है। इतना पता है मुझे। आप मेंस क्या क्लियर करेंगे अगर आप एक डेढ़ घंटे की चीज़ पंद्रह बीस मिनट में अगर सामने वाले को या पच्चीस मिनट में मैक्सिमम एक्सप्लेन नहीं कर सकते, that means you are at fault. और इसलिए हम बहुत छोटी छोटी वीडियोज़ आती हैं हमारी पाँच से दस मिनट की, सिर्फ और सिर्फ हमारा। अब सबसे बड़ी गलती क्या लोग करते हैं कि सिर्फ वो क्या करते हैं, पॉज प्ले पॉज प्ले करके ना सुनते हैं नहीं हमारी बात, और सिर्फ नोट्स देख के लेक्चर बना लेते हैं, मतलब अपने नोट्स बना लेते हैं। अरे भैया अगर ऐसा होता तो हम आपको सीधा सीधा नोट्स ही ना दे लेते, एक ऐप बना लेते, उसमें नोट्स डाल देते।
इतनी बोलने की हिम्मत ही क्यों करते हैं? ये जो हम बोल रहे हैं, समझा रहे हैं आपको, वो ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इसलिए हम कई बार कहते हैं बच्चों को कि सुनिए, आप जब हमारा analysis आता है तो पहले इसको सुनिए, फिर साथ साथ नोट बनाइए, चाहे उस टाइम आप पॉज प्ले कर देना, मगर सुनना ज़रूरी है, समझना ज़रूरी है। अब कई क्वेश्चन जो इकोनॉमिक्स थे, अगर आप हमारी बातें सुनी होती तो आप इजीली कर देते हैं, ठीक है। और हम सिर्फ उन्हीं टॉपिक्स की बात करते हैं जो इंपॉर्टेंट है यूपीएससी के लिए। छोटी वीडियो होती है, हम अननेसेसरी बड़ी लंबी वीडियो नहीं बनाएंगे। और अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो आप उसके बाद हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए। कैसा लगा अपने कमेंट्स में बताइए। That's it for today. Thank you so much for listening and have a good day. Bye, take care, God bless you all.